Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज हम पढ़ेंगे class 12 history का chapter 1 bricks beads and bones. Okay guys, तो इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है? अरे भैया हड़प्पा के बारे में पढ़ने वाले हैं हम। इतना मज़ेदार चैप्टर है ये, बिल्कुल बोर नहीं होने वाले हो आप इस चैप्टर में। और एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगी, कई बार जब हिस्ट्री के चैप्टर पढ़ने बैठते हैं तो ऐसा लगता है अरे कितना लंबा चैप्टर है, दस दिन लग जाएंगे इसे कंप्लीट करने में, बोर हो जाएंगे और समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा है। तो अगर ऐसा कुछ आपके साथ हो तो बिल्कुल टेंशन मत लो, I am here. और आज एक ही वीडियो में चैप्टर को क्रिस्टल क्लियर कर दूंगी मैं आपको, और बहुत डिटेल में मैं एनसीईआरटी की एक एक लाइन पढ़ाऊंगी और बिल्कुल बोर नहीं होने वाले हो आप, ये मेरी गारंटी है। तो स्टार्ट करते हैं हम इस चैप्टर को। क्या पढ़ना है? Bricks beads bone. ब्रिक मतलब ईंटें, बीट मतलब मन के, और बोन मतलब हड्डी, ये तो हम सबको पता ही है। तो एक्चुअली में हमें पढ़ना क्या है चैप्टर में, हमें हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ना है, या फिर आप कह सकते हो इंडस वैली सिविलाइजेशन। अब यहाँ एक मैप देख सकते हो, ये देख सकते हो आप इंडस रिवर बहती हुई जा रही है, इसके पास में ये जो आप एरिया देख रहे हो इंडिया का, जितना हमारा एरिया है, कुछ एरिया पाकिस्तान का और कुछ एरिया ये अफगानिस्तान का। यहाँ पे लोग रहा करते थे बहुत ज़माने पहले, बहुत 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 बहुत, बहुत साल पहले आप चले जाओ, बहुत सारे लोग यहाँ रहा करते थे। हमारे पूर्वज आप कह सकते हो इनको, बहुत सारे लोग यहाँ रहा करते थे और ये लोग बहुत ही सिविलाइज्ड थे। तभी हम कह रहे हैं ये इंडस वैली सिविलाइज, बहुत सिविलाइज थे, अच्छे खासे तरीके से रहते थे, इनके घर बढ़िया बढ़िया बने हुए थे, फार्मिंग भी करते थे, अपने अच्छे अच्छे महल भी, <laughs> महल नहीं कह रही हूँ, अपनी बढ़िया बढ़िया बिल्डिंग्स बनाते थे अपने लिए, बहुत ही एडवांस टाइप के लोग ये रहा करते थे। ठीक है, कौन थे ये? इंडस वैली के लोग। बट आपको पता है ये इंडस वैली के लोग जो थे, जो मैंने अभी आपको यहाँ मैप में बताए हैं, इनके बारे में कोई जानता ही नहीं था बहुत समय तक, इवन नाइनटीन ट्वेंटीज़ तक। नाइनटीन ट्वेंटी कोई बहुत पुरानी डेट है नहीं ना, नाइनटीन ट्वेंटीज़ तक इन लोगों के बारे में कोई जानता ही नहीं था। किसके? इंडस वैली के लोगों के बारे में। क्यों? क्योंकि ये रास मिट्टी में दफन था, ये पता ही नहीं था। अब देखो हिस्ट्री में हमें चीज़ें कैसे पता चलती है, आर्कोलॉजिस्ट जाके खुदाई करते हैं, हमें नई खोज होती है, आर्कोलॉजिस्ट जाके खुदाई करते हैं, हमारी नई खोज होती है। तो ऐसा ही इंडिया में भी हुआ। इंडिया की जो ये इंडस वैली सिविलाइजेशन है, आपको हड़प्पन सिविलाइजेशन, इसके बारे में तब पता चलता है हमें जब 1920 में एग्जैक्वेशंस आप कह सकते हो, खुदाई होनी शुरू होती है हड़प्पा की ज़मीन पे। देखो क्या होता था, ये ना कुछ हमारे को बुक में नहीं बता रखे, पर बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, आपको जाननी ज़रूरी है। क्या होता था, एक समय ऐसा आया हमारे इंडिया में, ये हड़प्पा वाले एरिया के पास में, अभी पाकिस्तान में हड़प्पा, बट पहले तो यहीं था ना। तो क्या हुआ, लोग ना एक ज़मीन में से ईंटें निकाल निकाल के यूज़ कर रहे थे। ऐसी ईंटें थी वो देख के बंदा हैरान हो जाए कि भैया आजकल तो हमारे भट्टों में ऐसी ईंट नहीं बनती है। मड की बेक टाइप की ब्रिक्स होती थी, बहुत चोरी होती थी वो वाली ईंटें, बहुत लोग इन ईंटों को यूज़ करते थे। तो जब लोग पूछते थे कहाँ से मिले, लोग कहते थे ज़मीन में से मिली है। तो उन एरिया में जहाँ जहाँ ये ईंटें निकल रही थी, काफ़ी बार जो है खुदाई हुई। एटीन सेवेंटीज़ में सबसे पहले खुदाई होती है, तब एक आर्कोलॉजिस्ट जो है कनिंघम, उनके बारे में हम आगे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, उनको एक सील भी मिलती है। वो पता लगाने की कोशिश करते हैं ये सील कहाँ से आई है, क्या है, किसकी है ये सील। तो तब इतना कुछ क्लियर नहीं होता, एटीन सेवेंटीज़ की बात है ये। फिर एटीन सेवेंटीज़ से आता है नाइनटीन ट्वेंटीज़ का दौर गाइस, और तब जाके पर्दाफाश होता है बार बार लोगों को ज़मीन में से ना अलग अलग आर्टिफैक्ट्स निकल के आते थे और समझ में नहीं आता था कहाँ के आर्टिफैक्ट्स निकल के आ रही हैं। ये अलग अलग चीज़ें निकल के आती थी, ईंटें निकल के आ रही बट किसी को समझ में नहीं आता था। फिर 1920 में इंडिया में बहुत अच्छे लेवल पे गाइस एग्जैक्वेशंस होती हैं, खुदाई होती हैं और डिस्कवरी हो जाती है हमारी इस इंडस वैली सिविलाइजेशन की। पहली डिस्कवरी होती है हड़प्पा से और पता है कौन करता है? दयाराम साहनी जी। तो मैं आपकी दीदी Simran Sahni, तो आपको नाम याद करने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। दयाराम साहनी एक इंडियन आर्कोलॉजिस्ट, वो डिस्कवर करते हैं हड़प्पा को, ठीक है। खुदाई होती है और हड़प्पा के बारे में आप सबको पता चलता है। दो रहस्यमय शहरों के बारे में पता चलता है। पहले हड़प्पा खोज निकलती है, खुदाई हुई तो 1870 में तो कनिंघम को एक सील मिली, थोड़ा बहुत एग्जैक्वेशन हुई बट फिर भी कुछ क्लियर नहीं हुआ। ऐसे ही होता है, एकदम से ऐसा पता नहीं चल जाता। फिर 1920 में दोबारा खुदाई होती है और तब पता चलता है अरे भैया इंडिया की धरती के नीचे तो हड़प्पा है, हड़प्पा सिविलाइजेशन है। और जो है फिर बहुत बहुत खुदाई होनी शुरू होती है और, और पता चलता है। हड़प्पा के बाद हमें पता चलता है इस मोहनजोदारो के बारे में। मोहनजोदारो क्या था? दूसरा रहस्यमयी शहर। यहाँ क्या होता है, जैसी खुदाई होती है तो बहुत सारे ना हड्डियाँ, खोपड़ियाँ और स्केलेटन मिलते हैं, तो इसका नाम रख देते हैं मोहनजोदारो, मतलब माउंट ऑफ the dead. और तब पूरे वर्ल्ड को पता चल जाता है कि इंडिया में एक इतनी पुरानी सिविलाइजेशन थी, इतनी बेहतरीन सिविलाइजेशन थी जिसका नाम था इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो 1920 तक नहीं पता था। तब हड़प्पा जब सबसे पहले साइट डिस्कवर होती है, उसके बाद हमें हड़प्पन सिविलाइजेशन और इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पता चलता है। दैट इज़ द रीज़न हम इंडस वैली को हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बोलते थे। कभी कभी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, भाई इंडस वैली सिविलाइजेशन को हड़प्पन सिविलाइजेशन क्यों बोलते हैं? क्योंकि गाइस जो पहली साइट डिस्कवर हुई थी वो ये थी, ये हड़प्पा, इसीलिए हड़प्पन सिविलाइजेशन बोल दिया जाता है। आपको पता है 1920 से पहले लोगों को नहीं पता था कि हड़प्पन सिविलाइजेशन एग्जिस्ट करती थी। एंड you know एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, पहले ना ऐसा सोचा जाता था, ये अंग्रेज़ लोग ऐसे ही सोचते थे ना, यही सबसे भैया महान है। तो पहले ऐसा सोचा जाता था कि जो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है जो हमने इलेवेंथ में पढ़ी थी सबसे पुरानी है, ऐसा सोचा जाता था। इंडिया के बारे में लोगों को पता ही नहीं था। बट जब 1920 में हमारी सिविलाइजेशन बाहर आई, खुदाई करके हमारे शहर बाहर आए, हड़प्पा मोहनजोदारो, इनके मुंह पे ताले लग गए, ये हैरान, भैया क्या निकल के आया है ज़मीन में से। ऐसे हमारे दो शहर निकल के आए कि सारे आर्कोलॉजिस्ट हैरान हो गए। इतने वेल प्लान्ड, ऐसे ऐसे मैसिव स्ट्रक्चर्स बने हुए, इतना ज़्यादा प्लान्ड पूरे शहर निकल के आए। और जो टाइम पीरियड हमें पता चला तो ये आर्कोलॉजिस्ट को समझ में आया कि इंडियन सिविलाइजेशन बहुत पुरानी है। इवन अगर हम आज की बात करें तो हमें ये भी पता चला है कि ये जो हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन है, हड़प्पन सिविलाइजेशन, ये शायद मेसोपोटामियन कह लो, ग्रीक कह लो, चाइना, इन सबसे भी पुरानी थी। कहा जाता है ये ओल्डेस्ट सिविलाइजेशंस है, तो उनमें से एक हम भी है। 1920 तक ये नहीं पता था, 1920 के बाद ये सब पता चला।
तो thank you to our archaeologist excavators कि भाई इंडिया का इतनी ब्यूटीफुल History हमें पता चली है। तभी History का पहला चैप्टर क्या इस इस वाली बुक्स में ट्वेल्थ में आप इंडियन History पढ़ने वाले हो, तभी पहले चैप्टर में हम इंडस वैली से शुरू करें। History इंडिया की यहीं से शुरू हो रही है, ठीक है। तो आप समझ गए ना, खुदाई हुई और सारा सच बाहर निकल गया है। तो इस चैप्टर में हम हड़प्पा के जो दो जो ये शहर निकले ना, हड़प्पा निकला, मोहनजोदड़ो निकला, फिर और शहर बाहर आए, उन सब के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ, खाली हड़प्पा और मोहनजोदारो नहीं है गाइस, और भी बहुत सारे शहर निकल के आते हैं इंडस वैली के, तो उनका नाम हमें इस चैप्टर में याद रखना है। बहुत बार हमारे को क्वेश्चन आते हैं। यहाँ आप देख सकते हो हड़प्पा है, मोहनजोदारो है, छनदरो है, बालाकोट है, लोथल है, नागेश्वर है। मैं एक बार आपको चैप्टर शुरू करने से पहले कहना चाहती हूँ कि एक बार ना सारी जितनी भी साइट्स हैं ना ये हड़प्पा की, उसका नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, सो that आपको पूरा याद रहे और उनकी इंपॉर्टेंस भी याद रहे, ठीक है। तो अब आपको इंट्रोडक्शन समझ में आ गया चैप्टर का, Harappa civilisation, Indus valley civilisation के बारे में हमें पढ़ना है। Let's start with the chapter now. तो जैसे चैप्टर शुरू होता है सबसे पहले हमें बता रखा है कि मोस्ट डिस्टिंक्टिव आर्टिकल जो मिला था हड़प्पा, वो ये हड़प्पन सील था। अब ये होती है एक टाइप की सील। अब ये इतना डिस्टिंक्टिव क्यों है? इसलिए है क्योंकि गाइस ये जो इसके ऊपर ये लिखाई जो हो रखी है, इसके बारे में हमें आज तक पता ही नहीं है क्या लिखा है। ये हड़प्पन आर्टिफैक्ट इतना डिस्टिंक्टिव इसलिए है, आज तक ये लिखाई, अगर हमें ये लिखाई हमने डिसाइफर कर ली होती, मतलब कि ये जो ये चिन्ह बने मुझे मछली लग रहा है, ये अलग अलग, हमें नहीं पता इसमें क्या लिखा। अगर हमें पता होता तो हमें इन लोगों के बारे में और जानकारी मिलती। आपको पता है कैसे थे इनके शहर? शहर देखोगे आप हैरान हो जाओगे, नालियों पे ढके होते थे, घर ऐसे होते थे बेहतरीन बने हुए, ग्रेट बात, ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर इनके यहाँ मिले, सोना, गोल्ड और अलग अलग जेम स्टोन्स, पता नहीं क्या क्या, इतनी सुंदर सुंदर मालाएं बना लेते थे ये लोग। और पुराना ज़माना आप सोचोगे ना कि ऐसे ही रहते होंगे, नहीं भैया, हर एक घर के में टॉयलेट भी होते थे, इतने ज़्यादा आप कह सकते हो एडवांस टाइप के ये लोग थे, जिनके बारे में हमें ये बस जो रिमेन्स मिले खुदाई से उसके बारे में पता चला। तो जैसी खुदाई हुई थी तो तब एक ये चीज़ सबसे बाहर आई थी हमारी, ये थी हड़प्पा की सील। इसमें जो लिखा हुआ है हमें अभी तक नहीं पता है, हमें इसकी जो लिपि है ना वो नहीं पता है। जैसे इंग्लिश की लिपि रोमन होती है, हिंदी की लिपि देवनागरी, हमें इसकी लिपि नहीं पता। अगर हमें पता होती, हम इसे डिसाइफर कर लेते तो हमें पता चलता कि वो लोग कैसे थे और जानकारी मिल जाती हमें, बट नहीं पता है। पर इसलिए ये बहुत डिस्टिंक्टिव सील है। साथ में आप देख सकते हो यहाँ एनिमल भी बने हैं, तो मतलब इनको एनिमल्स के बारे में भी जो है पता था एंड ऑल that. तो बहुत डिस्टिंक्टिव आर्टिफैक्ट ये माना जाता है हड़प्पा का। अब हम बात करते हैं गाइस कि इंडस वैली सिविलाइजेशन को ना हड़प्पन कल्चर भी कह दिया जाता है बाय the archaeologist. अब क्यों कह दिया जाता है हड़प्पन कल्चर? क्योंकि आपको पता है कि पहली साइट जो डिस्कवर हुई थी वो हड़प्पा थी, क्योंकि हड़प्पा की खोज के बाद ही तो इंडस वैली का पर्दाफाश हुआ, इंडस वैली के बारे में पता चला, तो हम हड़प्पन सिविलाइजेशन या हड़प्पन कल्चर कह देते हैं। अब आप History पढ़ रहे हो, class 12 में पूरा समय History पढ़ते रहोगे तो आर्कियोलॉजिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से, आर्कियोलॉजिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कल्चर का मीनिंग जान लेना चाहिए। जब भी हम कहेंगे हड़प्पन कल्चर तो उसका मतलब क्या होगा? देखो कल्चर मतलब क्या होगा हिस्टोरिकली, आर्कियोलॉजिस्ट कल्चर उस चीज़ को बोलते हैं जब कोई ऑब्जेक्ट्स निकलते हैं ना खुदाई में, जो एक पर्टिकुलर स्टाइल के होते हैं, एक पर्टिकुलर एरिया से मिलते हैं, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, तो उनको आर्कियोलॉजिस्ट कह देते हैं कि ये कल्चर है एक एरिया का। जैसे जब हड़प्पा की खुदाई हुई, मोहनजोदारो की खुदाई हुई और आसपास के साइट्स की खुदाई हुई, ढोलावरी और लोथल, नागेश्वर एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जितनी भी इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट्स हैं, जब वहाँ पे खुदाई हुई तो वहाँ से क्या ऑब्जेक्ट्स निकले धरती में से। देखो ये सील्स निकली, ऐसी ऐसी बहुत सारी फोटोज़ देखते रहो, मैं तभी फोटोज़ लगा रही हूँ। बीड्स निकले, स्टोन्स निकले जो तराजू में वेट वाले होते हैं, ब्लेड निकली, बेक ब्रिक्स निकली, टूल्स निकले, तो ये कुछ ऑब्जेक्ट्स निकले बाहर। तो जितने भी जब ये ऑब्जेक्ट्स निकलते हैं एक पर्टिकुलर पीरियड में, एक पर्टिकुलर एरिया के आसपास में, तो उसको हम कह देते हैं कल्चर। उसको क्लासीफाई कर देते हैं एज कल्चर कि ये हड़प्पा का कल्चर है, ये हड़प्पा के लोग ये सील यूज़ करते थे, ऐसे बीट्स पहनते थे, ये सब चीज़ें वो करते थे। तो हड़प्पन कल्चर मतलब द ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्ट्स जो कुछ भी हड़प्पा की खुदाई में बाहर आए थे, ठीक है। तो इसलिए इंडस वैली सिविलाइजेशन को हड़प्पन कल्चर भी कह दिया जाता है, क्योंकि whatever we know about the Indus Valley civilization is because of the Harappan culture. जो कुछ भी ऑब्जेक्ट्स बाहर निकले खुदाइयों में, उनके थ्रू ही हमारे को पता चलता है। और इसलिए भी कहते हैं हम हड़प्पन सिविलाइजेशन, क्योंकि जो फर्स्ट साइट डिस्कवर हुई थी उसका नाम क्या था, हड़प्पा। अब ये जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है, आपको हड़प्पन सिविलाइजेशन है, इसको तीन टाइम पीरियड्स में बांटा गया है। जैसे इंडिया की अगर आप हिस्ट्री पढ़ो तो हम पढ़ते हैं ना कि एक ज़माना था गाइस जब हम सोने की चिड़िया थे ब्रिटिशर्स के आने से पहले, फिर आया ब्रिटिशर्स के रूल वाला ज़माना और फिर आया ब्रिटिशर्स के बाद वाला ज़माना, अभी जब हम एक डेवलपिंग कंट्री है और डेवलप्ड होने वाले हैं बहुत जल्द। तो ऐसे तीन स्टेजेस है ना, वैसे ही हड़प्पन सिविलाइजेशन की भी तीन स्टेजेस हैं। पहला होता है गाइज इसका, ये आप देख सकते हो अर्ली वाला स्टेज होता है, फर्स्ट स्टेज है। फिर इसका सेकंड स्टेज है जिसको हम कह देते हैं mature Harappan culture, and then आता है लेट हड़प्पन कल्चर। जो अर्ली स्टेज है यहाँ इसका टाइम पीरियड क्या है, बिफोर छब्बीस सौ B C E. Mature Harappan culture के बारे में इस चैप्टर में हम मेजर पढ़ने वाले हैं। ये वो टाइम है जब हड़प्पा बहुत ज़्यादा प्रॉस्परस था, यानी कि पूरा का पूरा इंडस वैली सिविलाइजेशन बहुत प्रॉस्परस था। ये टाइम पीरियड है छब्बीस सौ बी सी से उन्नीस सौ बी सी का। और लास्ट है लेट हड़प्पन कल्चर, और ये है आफ्टर 1900 बीसी। आपको पता है लेट हड़प्पन कल्चर के बाद हड़प्पा एंड हो गया था और किसी को नहीं पता है हड़प्पा एंड कैसे हुआ था। बहुत सारे कहा जाता है कि अरे ऐसे ख़त्म होगा, वैसे ख़त्म हुआ होगा। एंशिएंट एलियन जो एक शो आता है हिस्ट्री पे, वो तो कहते हैं शायद कुछ ऊपर से अटैक वटैक हो गया था एलियन का, इसलिए ख़त्म हो गया था हड़प्पा। तो there is very mystery things regarding Harappa. ऐसी कुछ बातें हैं जिनमें रहस्यमय ही हैं वो, जैसे इनकी भाषा और भी कि ये उस ज़माने में इतने एडवांस कैसे थे। तो बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आगे इसको स्टार्ट करते हैं अब हम। तो अब आपको पता चल गया हम हड़प्पन सिविलाइजेशन में इंडस वैली के आसपास जो पूरी सभ्यता थी, जो लोग रहते थे उनके बारे में पढ़ेंगे। उनके बारे में पता चला था हमारे को 1920 के बाद से जब खुदाइयाँ हुई, खुदाई में सील निकले, पॉट्स निकले और तब हमने इनके बारे में जानकारी हासिल करी, ठीक है। इनका टाइम पीरियड तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है।
लेटर और मैच्योर और सबसे पहले अर्ली। और अब आगे कंटिन्यू करते हैं हम इस चैप्टर को, बिगनिंग। तो बिगनिंग से शुरू करते हैं दिस चैप्टर। अब जैसे ही चैप्टर शुरू होता है हमें बता रखा है कि हम ज़्यादातर तो उस चैप्टर में मैच्योर हड़प्पन के बारे में पढ़ेंगे, बट कुछ चीज़ें हमें अर्ली हड़प्पन कल्चर के बारे में भी पता है, यानी कि छब्बीस सौ बी सी ई से पहले वाला। अगर हम अर्ली हड़प्पन कल्चर की बात करें गाइस, ये वन मार्कर में एग्जाम में आ सकता है कि वैसे ज़्यादा जानकारी है ही नहीं हमारे पे अर्ली हड़प्पन कल्चर की, बट जितनी है उतनी एग्जाम में पूछी तो जा सकती है ना। तो आपको आ जाए कि describe about the early Harappan culture, तो पहले आप उसका टाइम पीरियड मेंशन कर देना, वो छब्बीस सौ बी सी ई से पहले वाला टाइम पीरियड था हमारा अर्ली हड़प्पन कल्चर का। साथ ही के साथ में जो अर्ली हड़प्पन कल्चर था उसकी कुछ साइट्स के बारे में हमें पता है, वो कौन कौन सी है ये देख सकते हो आप। सिसवाल, कोटदिजी, दाम सदात और अमरीनाल, ये अर्ली हड़प्पन साइट्स है। आप ये एन सी ई आर टी का मैप है आपका, यहाँ पे अर्ली हड़प्पा की ये साइट्स हैंगी, यहाँ लोग रह रहे हैं, आप यहाँ देख सकते हो ये मेजर साइट्स है। और लोग क्या काम करा करते थे अर्ली हड़प्पन सिविलाइजेशन में, ज़्यादातर काम क्या होता था यहाँ पे, एग्रीकल्चर होता था, पेस्ट्रोलिज्म होता था और क्राफ्ट प्रोडक्शन होता था। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि अर्ली हड़प्पन कल्चर में क्या-क्या काम हुआ करते थे, एग्रीकल्चर, पेस्ट्रोलिज्म और क्राफ्ट हुआ करता था। जो सेटलमेंट्स होती थी वो स्मॉल इन साइज होती थी और कोई लार्ज बिल्डिंग हमारे को अर्ली हड़प्पन कल्चर में नहीं मिली कि छोटे-छोटे सेटलमेंट्स थी, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं थी आप मानो, और बहुत बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स अर्ली हड़प्पन कल्चर तक नहीं बनती थी। फिर आता है हमारा मैच्योर हड़प्पन कल्चर, जहाँ के अगर आप फोटोज़ देख लोगे ना शहरों की तो खुद हैरान हो जाओगे कि भैया ये पुराने ज़माने की बात है, आज के समय पे भी ऐसी बिल्डिंग बनेगी तो हम कहेंगे बढ़िया है। तो चलो देखते हैं अब हम आगे का टॉपिक, हमारा topic number two, that is subsistence strategies. अब सबसिस्टेंस मतलब क्या, खान पान का जो है हम बात करने वाले हैं इसमें कि क्या खाते थे सर, जो है अपना घर चलाने के लिए क्या काम करते होंगे ये हड़प्पा के लोग। तो सबसिस्टेंस अगर मैं बोलूँ तो क्या है भैया, हमारा सबसिस्टेंस क्या है कि हम खाना खाते हैं मज़े से, हमारे पेरेंट्स हमारे गार्डियन हमारे लिए जो है अर्निंग कर रहे हैं, वो पैसा कमा रहे हैं, हम उड़ा रहे हैं, स्कूटी चाहिए, बाइक चाहिए, मोबाइल चाहिए, खाना खाना है, बर्गर खाना, पिज्ज़ा खाना है, एवरीथिंग हमें कहाँ से मिल रहा है, हमारे पेरेंट्स जो है हमारे लिए अर्न कर रहे हैं या गार्डियन अर्न कर रहे हैं, एंड अभी हम जो है वहाँ से अपनी सबसिस्टेंस जो है हमारी चल रही है। अगर हम हड़प्पा के लोगों की बात करें, इनकी सबसिस्टेंस कैसे चलती थी, तो भैया ये लोग क्या खाते थे, ये एनिमल्स भी खाते थे और ये लोग प्लांट्स प्रोडक्ट्स पे भी जो है डिपेंडेंट रहते थे। अब ये प्लांट प्रोडक्ट खाते थे, वो हमें कैसे पता चला कि ये लोग प्लांट्स पे डिपेंडेंट थे, तो हमारे को ना खुदाई के समय पे कुछ जले हुए ग्रेन्स के टुकड़े मिले हैं, ठीक है, ग्रेन मतलब अनाज, जले हुए अनाज के टुकड़े मिल गए। आप सोचो आर्कोलॉजिस्ट काम कैसे करते होंगे कि उनको ना खुदाई करते हुए एक छोटा सा अनाज का टुकड़ा मिल गया, फिर उनको उन्होंने ले जाके ना लेबोरेटरी में टेस्ट करा और तब पता चला अरे ये तो वीट का है। तो तब हमें पता चला कि भाई अच्छा ये लोग तो फार्मिंग करते होंगे, ये खेती ही करते थे, ये लोग वीट उगाते थे, वीट के अलावा भी बहुत सारी क्रॉप्स ये लोग उगाया करते थे। तो कितना इंटरेस्टिंग है सब कुछ, आप सोचो कोई हड़प्पा के इंसान ने थोड़ी आके हमें बताया कि भाई हम वीट खाते थे, हम ये खाते थे, हम वो खाते नहीं। तो हमें कैसे पता चला, वो ग्रेन से पता चला। क्या क्या खाते थे, अब ये वन मार्कर के लिए याद रखो, हमें चार्ड ग्रेन मिला, चार्ड मतलब जला हुआ ग्रेन का दाना मिला था।
और उसको स्टडी करा आर्को बॉटनिस्ट ने, <laughs> आर्कियोलॉजिकल बॉटनिस्ट ने, और फिर पता चला कि वो वीट का था, ठीक है। बहुत सारे इन्होंने खाना खाते थे, ये अलग अलग टाइप के प्लांट्स को कंज्यूम करते थे, क्रॉप्स को कंज्यूम करते थे। ये बार्ली, लेंटिल्स, चिकपी, वो सफ़ेद वाला छोला, सेसमे, ये सब लोग खाया करते थे। अगर हम गुजरात की बात करें तो गुजरात के आसपास की साइड से हमें मिलेट्स मिले हैं, ये लोग मिलेट्स खाते थे, ठीक है। इन वाले एरियाज़ में मिलेट्स उगाए भी जाते होंगे। अब अगर हम एनिमल की बात करें तो ये लोग कैटल को, शीप को, बफेलो को और पिग को डोमेस्टिक एनिमल्स की तरह रखा करते थे। और अगर वाइल्ड एनिमल की बात करें तो डियर, बोर, घड़ियाल, इनको ये लोग कंज्यूम करते थे, हंट करते थे इनको। अब हमें ये नहीं पता कि ये लोग हंटिंग खुद करते थे, ये वाइल्ड एनिमल्स ये वाले खाते थे ये। अब हमें ये नहीं पता कि ये हंटिंग खुद करते थे या कोई पर्टिकुलर हंटिंग कम्युनिटीज़ होती होंगी, वो हंट करके इन्हें लाके वो दे देती होंगी, that we don't know, but हाँ ये लोग ये लोग खाते थे। साथ ही के साथ ये लोग फ़िश भी खाया करते थे और फाउल भी खाते थे। फ़िश ऑब्वियसली गाइस रिवर बहती हुई जा रही है तो फ़िश तो इनको मिल ही जाती होगी आराम से, तो ये लोग फ़िश भी खाते थे। तो ये हमें इनका सबसिस्टेंस पता चल गया क्या खाया करते थे हर हमारे हड़प्पा वाले लोग। अब मैं हड़प्पा वाले लोग कह रही हूँ, मतलब ये नहीं कि जो हड़प्पा शहर में रह रहे थे, भाई मोहनजोदारो, लोथल, बानावाली, कालीबंगन, जितने बाकी जी भी हैं, जितने जहाँ जहाँ पे ये लोग रह रहे थे, सबको मिला के हम कह देते हैं हड़प्पा, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं हमारे हड़प्पा की और जितना भी इंडस वैली सिविलाइजेशन है उनकी एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी के बारे में। अब जब ग्रेन का दाना मिला तो हमें ये तो समझ में आ चुका है कि ये लोग एग्रीकल्चर डेफिनेटली करते थे। अब एग्रीकल्चर की टेक्निक्स क्या होती थी उनकी, वो हम जानेंगे। तो हमारे को कुछ सील्स मिली हैं जिसके ऊपर बुल बना हुआ था, जैसे आपने देखा है फोटो में एनिमल्स बने हुए हैं, और कुछ टेराकोटा मॉडल बने हैं। टेराकोटा मॉडल यहाँ फोटो देख सकते हो, ये होता है एक टेराकोटा मॉडल। हमें एक टेराकोटा मॉडल मिला है प्लॉ का और उसमें आगे दो ऑक्सन बंधे हुए हैं। तो इससे हमें समझ में आ रहा है कि ये लोग हल चलाने का यूज़ किया करते होंगे। और वो हमें टेराकोटा मॉडल कहाँ से मिला था प्लॉ का, वो हमें मिला था चोलिस्तान से और बानावली से। बानावली कहाँ है? हरियाणा में है। तो आप समझ सकते हो अभी भी हरियाणा में इतनी फार्मिंग होती है तो उस ज़माने में भी यहाँ पे फार्मिंग होती होगी, ठीक है। और हमें एक एविडेंस मिला है गाइज वो प्लॉड फील्ड का, यानी कि एक खेत है उसकी जुताई हो रखी है, वो कहाँ से मिला था? कालीबंगन से, राजस्थान में। तो ये सब आपके वन मार्कर क्वेश्चन है। एक वन मार्कर क्या पढ़ा हमने कि हमारे को क्या मिला था, टेराकोटा मॉडल मिले थे प्लॉ, प्लॉ के और वो जो ऑक्सन था उसके, वो कहाँ से मिले थे हमारे को? बानावाली से और चोलिस्तान से। और एक प्लॉट फील्ड, एक जुता हुआ खेत मिला है हमारे को, वो मिला हमें कालीबंगन में। अब अगर हम फील्ड की प्लॉइंग की बात करें, कैसे ये लोग जो है खेती किया करते थे, तो इनफैक्ट गाइज ये लोग इतने एडवांस थे कि ये एक टाइम पे दो क्रॉप्स उगा लिया करते थे। दो क्रॉप एक टाइम पे। आज के समय में हम बात करते हैं मल्टीपल क्रॉपिंग पैटर्न करना चाहिए, ये लोग एक टाइम पे दो क्रॉप्स आराम से उगा लिया करते थे। हमारे को कुछ फील्ड मिली हैं जिन पे दो ऐसे यूं क्रॉप्स लगी हुई हैं जो 90 डिग्री के एंगल्स पे आके इंटरसेक्ट कर लिया, that means एक एक टाइम पे दो दो क्रॉप्स उगा लेते थे, इतने एडवांस ये हुआ करते थे। टूल्स वगैरह की अगर हम बात करें तो ये लोग टूल्स जो यूज़ करते थे वो लकड़ी के होते थे और कुछ मेटल के होते थे या टोटल मेटल के होते थे, वो अभी हमें नहीं पता है, बट काफ़ी टूल्स हमारे को हड़प्पा से जो है वो मिले हैं। अब नेक्स्ट बात आती है गाइस कि ये जितना भी जो एरिया है ये काफ़ी सारा एरिया हमारा जो इंडस वैली सिविलाइजेशन का है वो सेमी एरियड एरिया में भी आता है। सेमी एरियड मतलब जहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी नहीं है, जैसे जो गुजरात के पास वाली साइट्स हैं, जो राजस्थान के पास वाली साइट्स हैं, तो कुछ साइट्स ऐसी हैं जहाँ पे ज़्यादा पानी भी नहीं है, तो वहाँ पे ये लोग फार्मिंग कैसे करते होंगे, तो उसके लिए हमारे को कनाल्स भी मिले हैं। गाइस कैनाल, हमें लगता था ब्रिटिशर्स हमारे इंडिया में कैनाल लेके आए हैं, बट ये देखो कौन सा, कहाँ की बात चल रही है, ये कौन सी सभ्यता, इंडस वैली इतनी पुरानी सभ्यता, वहाँ पे हमें कैनाल्स के ट्रेसेस मिले हैं। शोरथुगई, शोरथुगई क्या है, अफगानिस्तान वाला जो एरिया है वो तब हमारे अर्ली हड़प्पन सिविलाइजेशन में ही था। जो अफगानिस्तान वाला एक एरिया, वहाँ पे एक साइट मार्क्ड है, देखो शोरथुगई। यहाँ इस शोरथुगई में हमारे को केनाल के ट्रेसेस मिले हैं कि भाई वहाँ तक पानी नहीं पहुँचता होगा ना, तो हमने इंडस रिवर से केनाल्स बना के वहाँ तक जो है पानी पहुँचा रखा था। अब पंजाब में हमारे को जो ये वाले इलाके हैं यहाँ हमें कैनाल वगैरह नहीं मिले हैं, बट ऐसा नहीं है कि यहाँ कैनाल नहीं होंगे, ऑब्वियसली यहाँ पे भी होंगे, बट जैसे जैसे धीरे धीरे मिट्टी भरती रहती है तो शायद वो कैनाल सूख गए हों। बट जो शोरतुगई वाला कैनाल है यानी कि अफगानिस्तान वाला कनाल है वो हमें अभी भी पता है। देखो हम आज के समय पे कहते हैं ना कैनाल्स बनने चाहिए, ट्यूबवेल यूज़ करनी चाहिए एंड ऑल that, तो ये पानी की टेक्नोलॉजी इन पर थी तब कि भाई जिन एरियाज़ में पानी नहीं जाता था तो इन्होंने कैनाल सिस्टम लगा रखे थे। और ये भी है कि ये लोग कुएं से भी पानी लिया करते थे, इवन ना लोगों के घरों में भी अपने अलग-अलग कुएं होते थे, अभी वो आपको आगे पता चलेगा। अब वाटर रिजर्वायर्स, अब मैंने आपको कहा ना कि काफ़ी सारे एरियाज ऐसे हैं यहाँ पे जहाँ पे पानी नहीं था, तो पानी ये लोग गाइस सेव किया करते थे। ये देख सकते हो आप, ढोलावारी, ढोलावीरा कुछ भी आप कह लो, मुझसे प्रोनाउंस नहीं होता है। ये गुजरात की एक साइट है, यहाँ पे पूरी एक वो मिला वाटर रिजर्वायर, बाउली कहते हैं ना इसको, ये वाटर रिजर्वायर मिला है कहाँ का, ये हड़प्पा वालों का। तो ये लोग इस तरीके से पानी सेव भी करते थे। तो अपने आप इनका एडवांसमेंट लेवल आप सोच सकते हो कि जो काम हम आज के समय पे कर रहे हैं वो ये कब करते थे, तो देख सकते हो आप। तो ये वाटर रिजर्वायर भी हमें मिला है। अब नेक्स्ट चीज़ एक और है जो एक शॉर्ट बॉक्स सा बना हुआ है आपकी एनसीईआरटी बुक में, वो है सिलबट्टा। सिलबट्टा पता है ना, वो चटनी वटनी बनाने के लिए यूज़ आता है। तो हमारे को काफ़ी बर्तन वर्तन भी इनके मिले और काफ़ी इक्विपमेंट्स मिले हैं खाना बनाने के। उनमें से एक सबसे कॉमन जो ज़्यादातर घरों में मिलता था वो था ये सिलबट्टा। सिलबट्टे में क्या था कि एक, एक ऐसा रॉक का पीस होता था, दो टाइप के सिलबट्टे मिले, एक में बड़ा रॉक का पीस होता था और ऊपर एक रॉक के पीस से उसको टू एंड फ्रो मोशन में घिस के ग्रेन को पीसा जाता था। और एक और हमें सिलबट्टा मिला है जिसमें एक पीस ऐसे यूँ हॉलो होता था और दूसरे को ऐसे ऊपर से मारा जाता था, वो हर्ब्स के लिए होता था। जैसे आप समझ लो वो जो अदरक कूटने के लिए जो हम चाय वाली होती है ना हमारी, जो अदरक कूटते हैं जिसमें डाल के चाय बनाने के लिए, एक वैसा वाला सिलबट्टा मिला और एक टू एंड फ्रो मोशन वाला, एक ये वाला सिलबट्टा हमारे को मिला। तो काफ़ी बढ़िया तरीके से इनका रहना सेटलमेंट चलती थी। तो अब हम उनके घर बार के बारे में जान रहे हैं, देखो पूरा कि क्या खाते थे, खाना कैसे बनाते थे, एवरीथिंग you are knowing. तो अब चलो चलते हैं हम अपने थर्ड टॉपिक पे, that is Mohenjodaro. अब हम पढ़ने वाले हैं सबसे बढ़िया शहर के बारे में, मेरी लैंग्वेज में कहो तो भैया कैपिटल सिटी के बारे में, हड़प्पन सिविलाइजेशन की, मोहनजोदड़ो।
Mound of the dead. जब इस शहर के बारे में पता चला, कैसे पता चला था, खुदाई की गई, इतने स्केलेटन खोपड़ियाँ हड्डियाँ मिलती गई मिलती गई, तो इसका नाम रख दिया माउंट ऑफ द डेड, यानी कि ट्रांसलेट करो तो मोहनजोदारो। अब ये जो मोहनजोदारो था ये एक प्लान्ड अर्बन सेंटर था। अर्बन सेंटर मतलब कि बहुत पॉपुलेशन में यहाँ लोग रहते थे, यहाँ बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनी हुई थी और ये एक टाउन टाइप का था, ठीक है। तो यहाँ पे ये एक प्लान्ड अर्बन सेंटर था। प्लान मतलब कि भाई आर्किटेक्ट्स बैठ के प्लान करके उनको बनाया गया था, ऐसा वैसा नहीं कि भाई झोपड़ियाँ बनी और लोग रह रहे हैं, नहीं, एक प्लान्ड अर्बन सेंटर था ये। जो ये मोहनजोदारो था, और ज़्यादातर जितने भी शहर होते थे इनके यहाँ पे, यहाँ हड़प्पन सिविलाइजेशन में गाइस, वो दो चीज़ों में डिवाइडेड होते थे। एक होता था सिटाडेल और दूसरा होता था लोअर टाउन। अब ये जो सिटाडेल होता था गाइस, ये छोटा होता था, या आप सिटाडेल की फ़ोटो देख सकते हो यहाँ पे। ये सिटाडेल छोटा होता था, यानी कि बहुत ज़्यादा एरिया में नहीं होता था, बट ये सिटाडेल ना ऊंचाई पे बना होता था, यानी कि प्लेटफॉर्म्स बने होते थे और उसके ऊपर बिल्डिंग बनी हुई थी और चारों तरफ से किलाबंद होता था, यानी कि वॉल्ड होता था ये जो सिटाडेल है। अब ये सिटाडेल ऐसा होता था कि भैया ये बड़े बड़ा सा था और इसको वॉल कर दिया जाता था, किससे, लोअर टाउन से। तो आप इमेजिन करो कैसा था, बुक में हमारे को मैप भी दे रखा है कि भाई ये हो गया पूरा का पूरा सिटाडेल, यहाँ बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची बिल्डिंगें हैं, यहाँ दीवार डली हुई है और बराबर में उसके मान लो आप होता होगा ये लोअर टाउन। अब ये लोअर टाउन में क्या होता था, कुछ बिल्डिंग्स होती थी जो प्लेटफॉर्म पे बनी होती थी, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स यहाँ नहीं होती थी, और ये लोअर टाउन भी वॉल्ड ज़रूर होता था। तो ये माना जाता है कि ये जो है ये वाला जो ये सीटाडेल है, यहाँ पे जैसे कि कुछ जो ऐसे फंक्शंस वगैरह होते होंगे, रिचुअल्स होते होंगे, वो होते होंगे, क्योंकि यहाँ ग्रेट बाथ भी था। और ये जो लोअर टाउन है यहाँ ज़्यादातर मोहल्ले होते थे, लोग रहते थे यहाँ पे। ये हमें क्लियरिटी कुछ है कि लोअर टाउन में मोहल्ले होते थे, लोग रहते थे, यहाँ पे भी प्लेटफॉर्म पे जगहें बनी होती थी। बट ये जो सिटाडेल है भैया, यहाँ तो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती थी, उनके कुछ अवशेष कहेंगे, कुछ उनके जो है अब हमें मिले भी हैं, जहाँ आप फोटो में देख सकते हो। अब ये जो प्लेटफॉर्म पे बने होते थे ना, ऐसे ऊंचाई करके बना होता, नीचे नहीं, ऊंचाई पे बनी होती थी बिल्डिंग्स। अब ये जो इतनी ऊंचाई पे बनी होती थी बिल्डिंग्स, तो उसके लिए हमारे को बुक में बता रखा है कि भाई इतना ज़्यादा लेबर लगती होगी ना इन बिल्डिंग्स को बनाने में। आप मान लो फोर मिलियन पर्सन, फोर मिलियन कितने होंगे हमारे उस सिस्टम में, बता दें ज़रा कमेंट सेक्शन में। फोर मिलियन पर्सन एक दिन लगते होंगे इन प्लेटफॉर्म्स को बनाने, मतलब कि हर रोज़ फोर मिलियन पर्सन लगता होगा इन प्लेटफॉर्म्स वाली जगहों को बनाने के लिए। तो आप सोचो कि यहाँ पे इतने सारे लोगों का क्या होता होगा, मोबिलाइजेशन होता होगा, इतनी लेबर की डिमांड होती होगी इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनने के लिए। तो दैट मीन्स लेबर का मोबिलाइजेशन भी होता होगा, लोग इधर से उधर जाते होंगे, जहाँ जहाँ नई नई बिल्डिंग बनती होगी वहाँ वहाँ लेबर जाते रहते होंगे। सेकेंडली हमें क्या पता चला इनके टाउन स्ट्रक्चर को देख के कि ये सीटाडेल, ये लोअर टाउन, ये ऐसे बिल्डिंग, ये ऐसे बिल्डिंग, ये देख के हमें पता चला कि यहाँ प्लानिंग होती थी और उसके बाद काम चलता था। तो दैट मीन्स यहाँ पे प्लान्ड सिटीज़ बनती थी। तो ये काफ़ी कुछ हमारे को जानने को मिलता है। नेक्स्ट हमारे को ये भी पता चला है कि हर एक बिल्डिंग जो बनती थी वो एक प्लेटफॉर्म पे बनती थी, ये फिक्स्ड होता था। और जो बिल्डिंग बनने की ईंटें होती थी वो सबसे डिस्टिंक्टिव है इनकी, वही ईंटें जो हम चुरा चुरा के लगा रहे थे अलग अलग जगहों में, तो वो ईंटें कैसी होती थी इनकी गाइस, वो बेक्ड होती थी कुछ, यहाँ आप देख सकते हो सन ड्राइड बेक्ड ब्रिक्स होती थी, यानी कि ब्रिक बन के उसे धूप में सुखा रखा होता था। उसका स्टैंडर्डाइज रेशियो होता था, हर ब्रिक का एक ही रेशियो, ऐसी नहीं कोई अलग होगी कोई ऐसी होगी टेढ़ी मेढ़ी नहीं, हर ब्रिक का स्टैंडर्डाइज रेशियो होता था। Length and breadth were 4 times and twice the height. तो ये आपको याद रखना है, जो ब्रिक्स होती थी उसका रेशियो ये 1 मार्कर में डेफिनेटली आ सकता है। तो इतना प्लान्ड वे में ये जो मोहनजोदारो था वो था, ठीक है। अब हम चलते हैं गाइस इनके नालियों के ऊपर। मैंने आपको अभी तक क्या समझाया कि सिटाडेल होता था लोअर टाउन, सिटाडेल में बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स थी, लोअर टाउन में बसावट थी, वहाँ लोग रहा करते थे। अब हम चलते हैं लेइंग आउट ऑफ ड्रेन्स के ऊपर। यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि नालियों के बारे में बताओ भैया, हड़प्पा के लोगों की नालियाँ कैसी होती थी। तो बिल्कुल सुपर केयरफुली प्लान्ड नालियाँ होती थी। आप फोटोज़ देखते रहो, आपको समझ में आता रहेगा सब कुछ। इतना बढ़िया इनका ड्रेनेज सिस्टम था। जितनी भी लोअर टाउन की रोड्स थी, अब देखो लोअर टाउन में मोहल्ले थे, मैंने आपको कहा है, तो मोहल्ले में ही सबसे ज़्यादा नालियों की ज़रूरत पड़ेगी, लोगों के घर के बाथरूम्स के पीछे से नालियाँ जा रही होंगी। तो जो लोअर टाउन था उसमें जितनी भी स्ट्रीट्स थी वो ग्रिड पैटर्न पे चलती थी और सब 90 डिग्री पे मिलते थे। ग्रिड पैटर्न आज के समय में टाउन प्लानिंग में काम आता है कि भैया ग्रिड पैटर्न पे जो है टाउन प्लानिंग होगी। यहाँ उस ज़माने में इन लोगों ने ये घर बने हुए हैं, समझ रहे हो, ये लोगों के घर हैं, ये सड़क जा रही है और सभी के घर के पीछे से भी ना एक एक वो एक ऐसे ही ड्रेन वाली गली होती थी, एक गली होती थी जिसको सीवर लेना आप हमारी लैंग्वेज में कह सकते हो, और सभी के घर के बाथरूम के पीछे से एक रास्ता होता था, एक नाली बनी होती थी, वहाँ से सारा कूड़ा उस ड्रेन में चला जाता था। जितनी भी नालियाँ होती थी गाइस उनको ना ढका भी हुआ होता था, एक रॉक के पीसेस थे, हर नालियों को ढका होता था और एक जगह पे सारे नालियों का कूड़ा जो था वो इकट्ठा होता था। इतना वेल प्लान्ड इनका सिस्टम था। आप यहाँ पे देख सकते हो street drains were made first then house was built. क्या होता था, पहले ड्रेन्स बनती थी, पहले नालियाँ बनती थी, फिर लोगों के घर बनाए जाते थे। जितने भी लोगों के घर थे उनके घर के बाथरूम में से एक नाली जाती थी जो इस इनके घर के पीछे वाली नाली में सारा कूड़ा चला जाता था। Every house had one wall along a street, मतलब कि जितने भी घर थे एक तो उनका मेन रोड की तरफ घर का दरवाज़ा होता होगा और एक जो इनका बाथरूम था उसके पीछे से एक गली और जा रही होती थी जिसमें नाली होती थी जहाँ सारा गंदा पानी चला जाता था, और वो सब नालियाँ और सब स्ट्रीट्स ऐसे 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करती थी और कूड़ा एक जगह पे इकट्ठा होता था। और रोज़ डेली बेसिस पे यहाँ सफाइयाँ भी होती होगी, क्योंकि हमें पता है कि वो जितनी भी वो जो नालियाँ थी वो ढकी हुई होती थी। तो आप मान सकते हो क्या इनका सिस्टम था भैया, नालियाँ साफ़ हो रही हैं, हर बाथरूम के पीछे नाली, इतना अच्छा सैनिटेशन का भी ये लोग ख्याल रखा करते थे। अब हम बात करते हैं डोमेस्टिक आर्किटेक्चर की। तो यहाँ आप समझो हम लोअर टाउन के बारे में ही पढ़े, हमने लोअर टाउन की नालियाँ पढ़ ली और अब हम लोअर टाउन के आर्किटेक्चर के बारे में पढ़ते हैं कि लोअर टाउन में लोगों के घर कैसे होते थे। पूरा बुक में तो एक हमारे को फोटो दे रखी है बताने के लिए कि लोअर टाउन के घर कैसे होते थे। तो ओके, तो ये लोग ना प्राइवेसी बहुत पसंद करते थे। ये फोटो आप भैया जो आपने देखी है मैंने स्पेशली पेस्ट करी है इसलिए कि आप यहाँ कुछ समझ पाओ अगर इसका प्लान।
जितने भी घर होते थे गाइज ये मोहनजोदारो में, ये जो लोअर टाउन होता था, अगर आप घर में एंटर करोगे तो आप घर के कोर्टयार्ड में पहुंचोगे, ठीक है। अब ये जो घर का कोर्टयार्ड था, बरांडा कह सकते हो आप, वेड़ा मैं कहती हूँ उसको, उसमें पहुँचते थे, ठीक है, वरांडा के अंदर। अब इस वरांडा में अगर कोई खड़ा होता था तो भाई वो घर के किसी और कमरे का व्यू नहीं जाता था वहाँ से, कोई और कमरा वहाँ से बिल्कुल भी नहीं दिखता था, यानी कि इन्हें प्राइवेसी बहुत पसंद थी। और साथ ही के साथ में गाइस जितने भी इनके घर थे, इनके घर में कोई विंडोज़ नहीं हुआ करती थी ग्राउंड फ्लोर पे। ग्राउंड फ्लोर पे कोई खिड़की नहीं होती थी कि कोई सड़क से जाते हुए देखता हुआ चला जाए घर के अंदर, नहीं। जो इनके जो सेकंड फ्लोर होता था कई बार उस पर कई बार जो हो जाती थी खिड़कियाँ, बट जो ग्राउंड फ्लोर है वहाँ कहीं हमें खिड़की नहीं मिली। That means they love their privacy, ठीक है। अब ये जो कोर्टयार्ड होता था, यहाँ से जो वॉशरूम का रास्ता था वो भी आसानी से था कि अगर किसी को इनके घर आया है, किसी को वॉशरूम जाना हो तो ऐसा ना हो कि इनके कमरों में से निकल के जाना पड़े, नहीं। और जो वेल होता था, जो घर में कुएँ होते थे ना, इनके घर में कुएँ होते थे, 700 कुएँ पाए गए हैं यहाँ लोगों के घरों के अंदर से। तो कुएँ का रास्ता भी यहाँ कोर्टयार्ड से ही मिल जाता था कि किनके रूम में कोई एंटर ना करे, इतनी ये लोग प्राइवेसी पसंद करते थे। Main entrance does not give direct view of the courtyard. और साथ ही के साथ में जो मेन डोर था ना, वो भी कोर्टयार्ड का डायरेक्ट व्यू नहीं देता था कि ऐसा नहीं कि कोई घर में घुसते सारी कोर्टयार्ड देख ले, नहीं, ऐसा गलियारा से बने हुए थे और फिर कोर्टयार्ड में पहुंचते थे और कोर्टयार्ड से कोई कमरा नहीं दिखता था। तो that means ये प्राइवेसी बहुत ज़्यादा पसंद किया करते थे। कुछ ऐसे घर थे जिनका जो है सेकेंड फ्लोर भी हुआ करता था और कुछ थे जिनका नहीं था। Every house had own bathroom. हम आज के समय पे समझाते हैं कि लोगों के घर में टॉयलेट्स होने चाहिए, जो है आ, सरकार को जो है हर जगह टॉयलेट्स बनवाने चाहिए। आप देख रहे हो इनके हर एक घर में बाथरूम हुआ करता था और बाथरूम के पीछे नाली होती थी, उस नाली में सारा गंदा पानी जाया करता था। और घर के बाहर कुएँ भी होते थे और वो कुएँ को कोर्टयार्ड से एक्सेस कर लिया जाता था कि अगर घर में कोई आए उसे पानी पीना हो या उसे वॉशरूम तक जाना हो तो वो आपके कमरों में नहीं जाएगा, डायरेक्टली कोर्टयार्ड से वो एक्सेस थी। और हमारे को 700 कुएँ मिले हैं मोहनजोदारो में। तो सोचो, मुझे तो ऐसा लग रहा है मैं पहुंच गई हूँ किसी ऐसे पुराने ज़माने के घर में कि भैया उनके वरांडे में गए हैं, इधर की तरफ वॉशरूम होगा, इधर की तरफ कोर्टयार्ड है, ऊपर वाली मंजिल अलग है, घर में कोई खिड़की नहीं है और किसी के कमरे में आप देख नहीं सकते हो, कुछ भी आपको दिखने नहीं वाला है। प्राइवेसी पसंद वाले लोग हैं ये। 700 कुएँ आज तक मोहनजोदारो में हमें मिले हैं। डन। तो यहाँ पे हमें लोअर टाउन का काफ़ी कुछ हमने जान लिया। अब लोअर टाउन के बाद लोअर टाउन के बड़े भाई पे आते हैं अब हम, जिसका नाम है सीटाडेल। ये है बड़ा वाला शहर, ठीक है। बड़ा वाला शहर पे क्यों कह रही हूँ, क्योंकि गाइस इसमें बिल्डिंग्स बड़ी बड़ी होती थी। वैसे एरिया वाइज ये छोटा होता था, एरिया वाइज तो लोअर टाउन बड़ा था, बट ये सीटाडेल जो था यहाँ पे बिल्डिंग्स बहुत बड़ी बड़ी होती थी और लोअर टाउन में मोहल्ले वोहल्ले बने हुए थे। तो जो सीटाडेल था गाइस, यहाँ आप देख सकते हो सीटाडेल में बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है। ये सीटाडेल का एक पूरा मैप दे रखा है आपकी बुक में कि क्या क्या बिल्डिंग्स थी सीटाडेल में, you can refer here कि सीटाडेल में स्टूपा था, वेयर हाउस था, ग्रेट बाथ था और इतनी बड़ी बड़ी जो चीज़ें थी ये सीटाडेल में बनी हुई थी।
ये जो फोटो है गाइज ये सीटाडेल के ग्रेट बाथ की है। Just look at this massive structure. कैसे उस ज़माने में, जस्ट इमेजिन, ये ईंटें देख रहे हो, ये वही सन ड्राइड बेक ब्रिक्स होंगी। कैसे उस ज़माने में ऐसी ये आर्किटेक्चर करा गया होगा, कितने लोगों लगे होंगे, कितनी पॉपुलेशन इन्वॉल्व होगी और कितनी प्लानिंग के साथ ये बनाया गया होगा। अभी आपको ये नहीं पता है कि ये भी बहुत प्लान था। ये जो, ये जो एक तो पूरा ये तो बाथ वाला एरिया होगा ना, ये स्विमिंग पूल हो गया, इसके पीछे से यहाँ पे कुछ पीछे बाथरूम्स भी बने हुए थे, शावर एरिया आप मान लो एक तरीके से, और ये सब एक तरीके के जो ड्रेनेज सिस्टम था उनसे लिंक्ड थे। ऐसा नहीं था कि ये जो पानी है इसका ये बाहर नहीं जाता था, गंदा पानी जमा होता था, नहीं, यहाँ पीछे से नालियाँ बनी हुई थी जो एक प्रॉपर जो है सारा वेस्ट यहाँ पे इकट्ठा होता था और पानी यहाँ का बदलता रहता होगा। इतना एडवांस्ड ये जो हमारा ग्रेट बाथ था वो बना हुआ था। तो चलो ग्रेट बाथ के बारे में पढ़ लेते हैं, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है आपको ग्रेट बाथ के ऊपर। Let's study. तो ग्रेट बाथ एक रेक्टेंगुलर टैंक था, ये रेक्टेंगुलर टैंक है जिसके चारों तरफ कोर्टयार्ड था, दिख रहा है आपको वो फोटो के अंदर, ठीक है। चार साइड से इसके आने का रास्ता है, देख सकते हो आप, चार साइड से इंसान इस ग्रेट बाथ तक पहुँच सकता है। Two flights of step north and south leading to tank. अब आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ नॉर्थ में सीढ़ी बनी हुई है और यहाँ साउथ में सीढ़ी बनी हुई है इस टैंक तक पहुँचने के लिए। यहाँ से तो आपको कूद के छलांग मार के कूद सकते हो, यहाँ पे सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। डन। और ये जितना भी जो है ये हमारा टैंक बना हुआ था, ये वाटर टाइट था, इसमें आपस में यहाँ पे ब्रिक्स बिछी हुई थी अंदर इसके, और वो ब्रिक्स सीमेंटेड थी, आप एक तरीके से कह सकते हो मोटर लगा हुआ था उन पे। मोटर मतलब उस ज़माने का सीमेंट आप कह लो। ये पूरी ऐसे ये नहीं है कि मिट्टी निकल रही थी इसके अंदर से, पूरा ब्रिक्ड था ये अंदर से, ये स्विमिंग पूल टाइप का जो बना हुआ था। अब साथ ही के साथ में जो मैंने आपको कहा था कि ये आप मतलब पुराने ज़माने का कोई स्विमिंग एरिया हो गया, स्विमिंग पूल है और साइड में बाथरूम बने, वैसा ही था। Rooms were made on three sides of the tank. ये जो टैंक है इसके तीनों साइडों पे कमरे बने हुए थे, ठीक है। With one room having a large well, और उन कमरों में एक लार्ज वेल भी हुआ करते थे, ठीक है। The water from the tank flowed into a huge drain, और जितना भी ये वाटर था इस ग्रेट बाथ में से वो एक ह्यूज ड्रेन में चला जाता था, यानी कि यहाँ का पानी बदलता रहता था, ऐसा नहीं है कि गंदा पानी पड़ा रहता था। Across the lane there was a smaller building with eight bathrooms. यही मैं आपको बता रही थी, इसके बराबर वाली गली में एक, एक गली सी थी इनके यहाँ पे जहाँ आठ बाथरूम हुआ करते थे। तो सोचो आपके लोग यहाँ बाथ लेने के बाद फिर दोबारा नहा के अपने घर चले जाते होंगे। तो एक्चुअली में क्या था कि ये ग्रेट बाथ था, इस ग्रेट बाथ की किसी कोने में बहुत सारे कमरे भी बने हुए थे और वहाँ पे उन कमरों में कुएँ भी थे। और साथ ही के साथ में ये जो ग्रेट बाथ था इसकी चारों साइडों में गाइस जो है ये यहाँ पे बाथरूम्स बने हुए थे और इन बाथरूम्स में ड्रेन्स थी जो एक पर्टिकुलर बड़ी ड्रेन से कनेक्टेड थी। यानी कि ये इतना डिटेल में हम इसलिए बना रहे हैं कि जो बाथरूम्स थे, बाथरूम में नालियाँ होती थी और हर नाली एक पर्टिकुलर बिग नाली में जाके अटैच हो जाती थी, सारा गंदा पानी वहाँ जाता था। इवन ग्रेट बाथ का पानी भी एक ड्रेन से कनेक्टेड था कि जो भी टैंक का पानी है वो खाली हो जाता था और नया पानी भर दिया जाता होगा इसमें। जस्ट इमेजिन क्या भैया इनका सिस्टम चलता होगा। तो this is all about our great bath, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, अब हमारा टॉपिक नंबर फोर आ गया है, that is tracking social difference. Okay guys, so now let us start the topic number four, that is tracking social differences. अब जब आर्कोलॉजिस्ट इतना कुछ जान जाते हैं कि ये शहर थे, यहाँ पे ऐसे लोग रहा करते थे, ऐसे घर होते थे, तो उसके बाद आर्कोलॉजिस्ट ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या सोसाइटीज़ के अंदर सोशो इकोनॉमिक डिफरेंस था या नहीं था, यानी कि अमीरी गरीबी का फ़र्क था या फिर नहीं था। तो जितने भी आर्कोलॉजिस्ट थे, साइकोलॉजिस्ट नहीं सॉरी, जितने भी आर्कोलॉजिस्ट थे उन्होंने कोशिश करी कि ये जानते कि भाई हड़प्पा में अमीरी गरीबी का डिफरेंस था, कोई सोशल डिफरेंस था या नहीं था। कि जैसे सोशल डिफरेंसेस में आ जाएगा राजा लोग होते थे और फिर राजा के कुछ खास लोग, और इस टाइप से कोई डिफरेंसेस होते थे या नहीं होते थे। तो ये जानने के लिए भाई आर्कोलॉजिस्ट क्या करे, तो ये जानने के लिए आर्कोलॉजिस्ट के पास गाइस दो तरीके होते हैं। पहला तरीका क्या होता है, पहला तरीका होता है बरियल पिट्स को स्टडी करना, यानी कि जो कबर होती हैं जहाँ पे डेड बॉडीज़ को जो है, आ, जो है रखा जाता है, उसको जो है स्टडी करने से भी काफ़ी कुछ पता चलता है। क्योंकि जैसे आपने इजिप्ट में सुना होगा और देखा भी होगा कि इजिप्ट में बड़े बड़े पिरामिड्स होते हैं और पिरामिड्स में फेरोआज होते हैं, ठीक है। तो फेरोआज की बॉडीज़ वहाँ होती है और साथ में बहुत सारा ट्रेजर भी होता है, रॉयल बरियल्स होते हैं उनके साथ में। तो बरियल पिट्स को स्टडी करके काफ़ी कुछ पता चल जाता है इकोनॉमिक डिफरेंसेस, सोशल डिफरेंसेस के बारे में भी, कि जो अमीर लोगों के पिट्स होंगे डेफिनेटली उनमें कुछ चीज़ें ऐसी रखी होंगी जो लग्जूरियस होंगी, अमीरी वाली होंगी, और जो गरीब और जो कॉमन लोग हैं उनमें common day to day items होंगी, ये सोचा जाता है। तो इसलिए बरियल पिट्स को स्टडी करा जाता है। अब ऐसा ही हुआ हड़प्पा में, हड़प्पन सिविलाइजेशन में बहुत सारे बरियल पिट्स को स्टडी करा गया। एक डिफरेंस जो बरियल पिट्स में देखा वो क्या था, यूजुअली क्या होता है हड़प्पा में जो है पिट्स में जो है, जो है कब्र बना दी जाती है, पिट बना दिया जाता है, और कुछ ऐसे पिट्स भी थे जिसमें अंदर ईंटें लगा दी गई थी। तो ये एक डिफरेंस हमारे को दिखा। एक और चीज़ थी, जितने भी पिट्स हुआ करते थे उसमें डे टू डे आइटम्स रखी जाती थी, जैसे पॉटरी रखा होता था, ऐसे बर्तन वर्तन हो गए, और साथ ही के साथ में क्या रखा होता था उन बरियल पिट्स के अंदर कुछ ज्वेलरी हो गई, कुछ ऑर्नामेंट्स हो गई, ये रखा जाता था। और ये हमें दर्शाता है कि भैया हड़प्पा के लोग भी आफ्टर लाइफ में बिलीव करते थे, तभी वो बरियल पिट्स में ये सब चीज़ें रख रहे थे। अब अगर हम बात करें क्या कोई ऐसा डिफरेंस था कि हाँ कोई अमीर की हमारे को बरियल पिट मिल गई हो, तो ऐसा कुछ हमें पक्के तरीके से तो नहीं पता है, बट हाँ हमें एक बरियल पिट ज़रूर मिला है जहाँ पे एक बहुत अलग सी नाइनटीन कब मिला था, ये नाइनटीन एटीज़ में मिला था, हड़प्पा की एक सेमेट्री में एक बरियल पिट मिला था जिसमें एक स्केलेटन के गले में एक माला सी थी जिसमें थ्री शेल वाले रिंग्स लगे हुए थे। तो ये एक काफ़ी मेजर फाइंड था जिसको जो है वन मार्क क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि कौन से ईयर में मिली थी ये वाली फाइंड हमारे को। नेक्स्ट अगर हम बात करें, कुछ बरियल पिट्स ऐसे भी होते थे जिनमें कॉपर का जो है मिरर रखा होता था। तो कॉपर मिरर की फोटो आप देख सकते हो, बुक में गिवन है। कॉपर मिरर एक प्रेशियस मेटल का बना था, कॉपर का बना हुआ था, तो कॉपर मिरर सभी में नहीं होता था, किसी किसी ग्रेव में हमें वो भी मिला है। तो these are certain thing जो हमें दिखा रहा है कि हाँ कुछ डिफरेंसेस तो थे, इकोनॉमिक डिफरेंसेस, कुछ लोगों के साथ थोड़े महंगी चीज़ें मिली, ऑर्नामेंट्स मिली, किसी के साथ नहीं थी। बट अगर हम बात करें रॉयल बरियल की, तो रॉयल बरियल हमें नहीं मिला है हड़प्पा में, और ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क भी है गाइस कि रॉयल्टी मोनार्की हड़प्पा में थी भी या नहीं थी। हमें आज तक यही नहीं पता कि हड़प्पा में राजा का रूल था या नहीं था। देखो अगर राजा का रूल होता तो शायद हमें राजा की कोई ग्रेव मिल जाती जिसमें खजाना रखा होता है एंड ऑल that, वो सब हमें नहीं मिला। तो आज तक हमें नहीं पता है कि हड़प्पा में राजा का रूल था या सब लोग मिलकर रूल करते थे या फिर क्या। आगे आने वाले चैप्टर में आप ये भी पढ़ोगे। नेक्स्ट तरीका क्या होता है जानने का कि भैया सोशो इकोनॉमिक डिफरेंस थे या नहीं थे, वो था लग्जरी आइटम और daily day to day items को देखकर। ठीक है, अब आर्कियोलॉजिस्ट क्या करते हैं, जितना भी सामान जो है धरती में से निकल के आता है उनको क्लासीफाई करते हैं कि कौन सी लग्जरी की है, कौन सी daily day to day items की है। अब daily day to day items कौन सी होगी, टूथपेस्ट, ब्रश, पेस्ट, आज के समय का साबुन। हमारे लिए डेली आइटम्स क्या है, ब्रश, पेस्ट, साबुन, चाय पत्ती, ये तो आप रोज़ कंज्यूम करते हो, तो ये आपकी डे टू डे आइटम्स हो गई। हमारी डे टू डे आइटम्स में देखो आज के समय में हम डीओ भी डाल देंगे कि भैया हमें डीओ लगाते हैं रोज़, एक दो दिन छोड़ के लगा लेंगे, चलो डीओ नॉर्मल हो गया आजकल, डे टू डे आइटम हो गई है। बट अगर हम पुराने ज़माने की बात करें तो डीओ और परफ्यूम उस ज़माने में लग्जूरिया मानी जाती थी, क्योंकि वो काफ़ी कितनी मुश्किल तरीके से उस समय में बनती होगी। तो उस ज़माने में जब हड़प्पा सिविलाइजेशन थी, आर्कियोलॉजिस्ट ने क्या क्या daily day to day items निकाली। Daily day to day items बहुत सारे क्वांटिटीज़ में मिल जाती थी, सभी के घरों में से निकल के आ रही थी। Daily day to day items में आते थे बहुत सारे पॉट्स हो गए, बर्तन हो गए, मिट्टी के क्ले के बने हुए अलग अलग, साथ ही के साथ में नीडल्स होती थी कि घर पे लेडीज़ कढ़ाई करती होंगी, बुनाई करती होंगी, उसके लिए कर्न्स मिलते थे, जैसे वो सिलबट्टा जो था वो बहुत daily day to day items में मिला। साथ के साथ फ्लैश रबर्स यानी कि जो स्क्रबर्स होती है ना, जिससे नहाते हुए हम रूफा जिसे हम कह सकते हैं, उस टाइप की चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा मात्रा में मिली थी, यानी कि वो डेली आइटम्स थी। अब अगर हम बात करें लग्जरी आर्टिफैक्ट्स की, लग्जरी आर्टिफैक्ट्स वो होते थे जो या तो किसी बहुत रेयर ऑब्जेक्ट के बने हो, एक ऐसा मेटल जो बहुत कम मिल रहा हो हड़प्पा सिविलाइजेशन की खुदाई में, या फिर उस मेटल को बनाने का जो टेक्निक है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो। तो वैसा ही एक लग्जरी आइटम जो हमें लगता है था लग्जरी, वो क्या है, फ्योंस का बना हुआ एक पॉट। यहाँ फोटो में देख सकते हो ये फ्योंस का बना हुआ एक पॉट है, फ्योंस फ्योंस कुछ भी कह सकते हो। ये फ्योंस जो है इसे बड़ी एक अलग सी टेक्निक से बनाया जाता है, क्ले को अल-, जला के और कुछ पाउडर मिक्स करके ऐसे ये फ्योंस बनता है। क्लास सिक्स में हमने इसको बनाने का पूरा प्रोसीजर पढ़ा था गाइस, मैंने सिक्स के एनसीईआरटी में देखा था। तो ये फ्योंस का जो पॉट है इसको लग्जरी माना जाता था। कई बार फ्योंस के छोटे छोटे से पॉट्स के अंदर, अ, जो है शायद परफ्यूम रखे गए थे, तो फ्योंस लग्जरी था, बहुत घरों में ये नहीं मिला, but daily day to day items बहुत घरों में मिली। तो हमें ये समझ में आ रहा है हाँ इकोनॉमिक डिफरेंसेस थे हड़प्पा के अंदर। अब ये जो फ्योंस है इसको लेकर आर्कियोलॉजिस्ट के दिमाग में एक कन्फ्यूजन है। वैसे तो ये काफ़ी मुश्किल टेक्निक से बनता था और इसको सिर्फ परफ्यूम वगैरह रखने के लिए यूज़ करा जा रहा था या सजावट वाली पॉटरी के लिए, तो फ्यो-, फ्योंस उनको लग रहा था कि लग्जरी आइटम है। बट कुछ समय बाद हमारे आर्कियोलॉजिस्ट ने ये देखा कि जो मोहनजोदारो और हड़प्पा इतने बड़े-बड़े सेटलमेंट्स, वहाँ पे लोगों के घरों में जो क्या होते थे, अ, स्पिंडल, स्पिंडल होर्ड्स क्या होते हैं, आप एक तरीके का आप चरखा मान लो, तो जो चरखे की नीडल होती थी वो फ्योंस से बनी हुई थी। तो अब हमारे आर्कियोलॉजिस्ट को ये कंफ्यूजन है कि फ्योंस लग्जरी आइटम था या नहीं था, बट जहाँ तक हमारे को पता है कि हाँ बहुत ज़्यादा उसको यूज़ नहीं करा। अब फ्योंस के बाद एक और चीज़ है जो लग्जरी आइटम डेफिनेटली थी, वो था गोल्ड। गोल्ड जो है गाइस होर्ड्स में रखा जाता था। होर्ड्स एक टाइप के आप कह सकते हो पॉट होते थे, उनके अंदर गोल्ड छुपा के रखा जाता है। ऑब्वियसली गोल्ड ऐसे तो कोई रखेगा नहीं। और जितनी भी लग्जरी आइटम्स है वो हमारे को सिर्फ और सिर्फ मोहनजोदारो और हड़प्पा में ज़्यादा मिली है। जैसे कालीबन जैसी साइट, कालीबंगन जो लोअर टाउन था एक तरीके से आप मान लो, जहाँ ज़्यादा सेटलमेंट्स हुआ करती थी, वहाँ कालीबंगन में हमारे को इतनी ज़्यादा लग्जरी आइटम्स नहीं मिली है। मोहनजोदड़ो हड़प्पा में हमें बहुत लग्जरी आइटम्स मिली है। तो this was all about the topic number four. हमने जाना कि कैसे लग्जरी आइटम्स को स्टडी करते हैं हमारे आर्कोलॉजिस्ट और डेली डे टू डे आइटम्स को स्टडी करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं कि क्या वहाँ इकोनॉमिक डिफरेंसेस थे या फिर नहीं थे। अब हम आते हैं गाइज हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, that is finding out about the craft production. अब देखो ये हड़प्पन वाली सिविलाइजेशन के लोग, इंडस वैली सिविलाइजेशन खाने पीने तक ही सीमित नहीं रहते थे, इनको क्राफ्ट में बहुत इंटरेस्ट था। तभी आपके चैप्टर का नाम है brick beads and bone. Beads, यहाँ हम बीड्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। इन लोगों का अलग-अलग तरीके की ये मालाएं वगैरह बनाते थे, ऑर्नामेंट्स बनाते थे, उसमें ये बीड्स यूज़ करते थे और बीड्स लाने के लिए ये अलग-अलग जगहों से शेल लेते थे अपनी ही साइड्स में से, और अच्छा खासा इनका जो ये क्राफ्ट वाला जो प्रोडक्शन था वो चलता था। तो अब उसके बारे में हमारे को पढ़ना है। सबसे पहले हमें बता रखा है छनदरो, छनदरो, छनदरो जो भी है, शायद मैं प्रोनाउंस गलत करी हूँ, आप मैप पे देख सकते हो। ये एक बहुत छोटी सी सेटलमेंट है, सिर्फ सेवन हेक्टेयर्स की है। अगर हम कंपेयर करेंगे ना मोहनजोदारो से तो बहुत ज़्यादा छोटी है। ये बहुत फेमस था क्राफ्ट प्रोडक्शन के लिए। डायरेक्ट वन मार्कर क्वेश्चन है। अब ये पूरे टॉपिक में वन मार्कर भर भर के हैं, इसको लिखते रहना साथ साथ में, ठीक है। Mark my word, one marker सीधा एग्जाम में ना प्री बोर्ड में ये वन मार्कर देखने आना है तुम्हारे को और बोर्ड में भी, तो प्लीज इसे मार्क करते रहना। तो ये छनजरो जो है ये काफ़ी फेमस इनका टाइम का होता होगा क्राफ्ट प्रोडक्शन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बीड्स भी बनते थे, यहाँ पे मेटल वर्किंग भी चलता था, यहाँ सील भी बनती थी और यहाँ पे वेट मेकिंग जो होता था, जो वेट्स होते थे ना वो भी बनते थे। तो इसलिए छनदरो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अब अगर हम बात करें जो ये बीड्स, ये जो मनके, ये जो मोती ये लोग बनाते थे, ये कौन से मटीरियल के बनाते थे, तो कुछ कॉमन मटीरियल है जिनके बारे में हमें पता है जिससे ये बनाते थे। सबसे पहला कार्नेलियन है। कार्नेलियन एक ब्यूटीफुल लाल रंग का पत्थर होता है, आप यहाँ देख सकते हो। इसको बनाने का प्रोसीजर भी मुश्किल होता है, इसको बर्न करा जाता है, फायर करा जाता है अलग अलग स्टेजेस पे ब्यूटीफुल रेड कलर लाने के लिए, तब ये कार्नेलियन बनता है। कार्नेलियन से बनता था ये हमारे मन के, या आपका मोती। जैस्पर, जैस्पर की फोटो देख सकते हो। क्रिस्टल, कार्ड्स, स्टीएटाइट, मेटल्स जैसे कि कॉपर, ब्रॉन्ज, गोल्ड, सभी के जो है आप कह सकते हो ये बनाते थे बीट्स, ठीक है। और फियोन्स और टेराकोटा और बर्न्ट क्ले के भी ये लोग बीड्स बनाया करते थे। अब अगर हम बीड्स को बनाने की टेक्निक बताएं कि कैसे मालाई ये बनाते थे, तो या तो ये क्या करते थे, दो या दो से ज़्यादा बीड्स को आपस में सीमेंट से या एक तरीके के गम पेस्ट से जोड़ जोड़ के बनाया करते थे, या फिर कभी-कभी ये ऐसे करते थे कि दो बीड्स के बीच में सोने की कैप लगा के उनको आपस में जोड़ दिया करते थे। तो ये इनके कुछ तरीके थे मालाएँ बनाने के। अब बात करें हम कितने शेप्स के इनके पास जो है मोती हुआ करते थे, तो कुछ मोती डिस्क शेप के होते थे, कुछ मोती सिलेंड्रिकल शेप के होते थे, कुछ स्फेरिकल होते थे, कुछ ये बैरल वाली शेप के होते थे, कुछ सेगमेंटेड होते थे। अलग-अलग शेप के मोती इन लोगों के पास होते थे। और इन मोतियों पे ये लोग डिज़ाइंस भी बनाया करते थे, जैसे इनसे सिंगा, यानी कि उसके ऊपर ऐसे यूँ इंसेसिंग आप मान लो कि एक ऐसी कोई चीज़ है उस पर ऐसे यूँ गहरा कट डाल दिया है, इस टाइप के कट्स वाले डिज़ाइन वाली मालाएं भी ये लोग बनाया करते थे। ये सब मालाएं निकली है ज़मीन में से तभी हमारे को पता है। अब अगर हम बीड मेकिंग टेक्निक्स की बात करें, कैसे ये लोग बीड बनाते थे, तो स्टियाटाइट जो वो सॉफ्ट सा क्ले वाला मटेरियल होता था उस पर बनाते थे और एक्सेट्रा एक्सेट्रा इनके पास टेक्निक्स थी बीड्स बनाने के लिए। अब अगर हम आर्कोलॉजिस्ट के हिसाब से जाएं तो देखो हमारे को यहाँ बता रखा है कि ये जो कार्नेलियन रेड कलर का पत्थर ये लोग यूज़ करते थे उसे बनाना आसान नहीं होता था। इस कार्नेलियन को एक येलो कलर के रॉ मटेरियल से बनाया जाता था। उस येलो कलर के रॉ मटेरियल को बार बार आग में जो है बर्न करा जाता था अलग अलग स्टेजेस पे, जब तक वो लाल रंग नहीं आ जाता था। तो आप समझ सकते हो कि ये लोग सिर्फ खाने पीने तक ही सीमित नहीं थे guys, they were doing creative things also, craft production भी अच्छा खासा हो सकता है, ट्रेड भी करते हो वो इन सब चीज़ों का, तो काफ़ी एडवांस थी ये सिविलाइजेशन। अब अगर हम बात करें स्पेशलाइज्ड टूल्स की, बहुत स्पेशल टूल्स भी यूज़ होते करते थे इनको बनाने के लिए। तो हमारे को ना कैसे पता चला कि कौन कौन से शहरों के अंदर ये बीड्स बनते होंगे, तो ये देखो आप, छनदरो, लोथल और धोलावीरा, ये तीन साइट्स हैं। यहाँ पे ना हमारे को ड्रिल्स मिली। ड्रिल क्या हुई, अरे वो ड्रिल आज के समय वाली मत सोचना कि पूरा वो दीवार में छेद करने वाली ड्रिल्स, मतलब वो टूल्स जो ये बीड्स वीड्स बनाने में यूज़ होती होंगी। तो हमारे को ड्रिल्स मिली कहाँ कहाँ से, छनदर, लोथल और धोलावीरा से। तो हमें ये समझ में आया यहाँ ड्रिल है मतलब यहाँ पे लोग क्राफ्ट प्रोडक्शन करते होंगे। नागेश्वर और बालाकोट वन मार्कर क्वेश्चन है, ये बहुत फेमस सेंटर्स थे शेल ऑब्जेक्ट्स के, आप देख सकते हो ये सी के पास में है, समुद्र के पास में, तो इसलिए यहाँ पे शेल के ऑब्जेक्ट्स के लिए यहाँ पे इनके सिस्टम बना होता होगा, वहाँ पे वो लोग शेल के ऑब्जेक्ट से ऑर्नामेंट्स बनाते होंगे। ये जो शेल का ऑब्जेक्ट्स था इससे बैंगल्स लेडीज़ के लिए बहुत ज़्यादा बना करती थी, तो आप देख सकते हो कि क्राफ्ट प्रोडक्शन इनका कितना सही चलता था। Similarly it is likely that finished products such as beads from Chanhudaro and Lothal were taken to large urban centres such as Mohenjodaro and Harappa. और नेक्स्ट क्या लिखा है, इनके आगे ट्रेड बहुत ज़्यादा होता था, जैसे कि ये तो क्राफ्ट प्रोडक्शन हो गए, लोथल हो गया, छनधरो, धोलावीरा, नागेश्वर, बालाकोट, यहाँ क्राफ्ट प्रोडक्शन हो रहा था, यहाँ बीड्स मोती वोती बनते थे। अब ये मोती पता है कहाँ मिलते थे हमारे को, मोहनजोदड़ो हड़प्पा में भी मिलते थे। That means यहाँ पे मोती बनते थे, फिर वो ट्रांसपोर्ट कर दिए जाते थे मोहनजोदड़ो हड़प्पा में, वहाँ पे बाजारों में बिकते होंगे, लोग खरीदते होंगे और पहनते होंगे। तो कितना ज़्यादा बिल्कुल एक बाजार जैसे आज के समय पे चलता है, ऐसा थोड़ी है कि आप जो मॉल से कपड़े लेकर आ रहे हो, आप जो बाजार से कपड़े लेकर आ रहे हो आपके यहाँ ही बने हो, सकता है किसी और शहर में बने हो, हो सकता है किसी और स्टेट में बने हो, वहाँ से आए हो। तो यही चीज़ इन लोगों के यहाँ पे भी हो रही थी, इतने पुराने ज़माने में इस लेवल का ये लोग प्रोडक्शन और ट्रेड सिस्टम चला रहे थे। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, that is identifying centre of production. अब हमारा आर्कोलॉजिस्ट, इसका मतलब क्या है कि हमारे आर्कोलॉजिस्ट को कैसे पता चला कि भैया बालाकोट नागेश्वर में शेल बन रहे थे, हमारे आर्कोलॉजिस्ट को कैसे पता चला छनादरों में भैया क्राफ्ट प्रोडक्शन सेंटर था।
वो पता लगाने का हमारे आर्कियोलॉजिस्ट के पास क्या-क्या तरीका होता है। तो बढ़िया तरीका क्या है आर्कियोलॉजिस्ट के पास, वेस्ट मटेरियल को स्टडी करना। आप खुद सोचो, तुम घर पे ज्वेलरी सेट है, तुम्हारे पास कोई क्ले है और तुम कुछ माला से बना रहे हो, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ छोटे-छोटे टुकड़े आसपास में बिखर जाएंगे जो तुम बाद में संभालोगे, ठीक है, और कुछ छोटे-छोटे टुकड़े फिर भी गिरे रह जाएंगे ज़मीन पे। तो ऐसे ही होता है, आर्कियोलॉजिस्ट क्या करते हैं, छोटे-छोटे वेस्ट मटीरियल्स को स्टडी करते हैं, उनको इन साइट्स पे वेस्ट मटीरियल्स दिखे प्रेशियस मेटल्स के, कार्नेलियन के, लेपिस लज़ूली के, जैस्पर के, और तभी उन्होंने समझा कि हाँ यहाँ पे ये सब प्रोडक्शन किया जाता होगा। इवन you know जो लार्ज सिटीज़ हैं जैसे कि हमारी हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, वहाँ पे भी कुछ लेवल का क्राफ्ट प्रोडक्शन होता होगा, क्योंकि वहाँ पे भी हमारे को कुछ छोटे-छोटे वेस्ट पीसेस मिले हैं। वैसे ये जो हड़प्पा के लोग हैं ये वेस्ट को भी यूज़ कर लिया करते थे, बट ना करते ना करते भी कुछ तो वेस्ट मटीरियल बचेगा ना, कोई सोने का पीस है, मेटल का पीस है, आप मानो कोई क्ले है, तो कुछ छोटे-छोटे पीसेस तो बच जाएंगे ना जो है माला वाला बनाते हुए। तो उससे जो है आर्कियोलॉजिस्ट पता लगा लेते हैं अपना मैग्नीफाइंग ग्लास लेके कि यहाँ टुकड़े बचे हैं, मतलब यहाँ क्राफ्ट प्रोडक्शन चला करता था। अब बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक के स्ट्रैटेजीज फॉर प्रोड्यूसिंग मटीरियल। अब ये पत्थर कार्नीलियन हो गया, लेपिस लज़ूली हो गया, अलग-अलग टाइप का कॉपर इनका इतना यूज़ होता था, ये इनके पास आता कहाँ से था, क्या सब कुछ इंडस वैली में ही मिलता था या बाहर के देशों से भी मंगाते थे, ये हम जानने वाले हैं इस टॉपिक में। तो वेरियस क्राफ्ट मटीरियल यूज़ होता था गाइस हड़प्पा के अंदर, यानी कि पूरी हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंदर, और अलग-अलग जगहों से लिया जाता था, ठीक है। अगर हम बात करें शेल की, सबसे पहले बात करते हैं शेल की, तो शेल आता था नागेश्वर और बालाकोट से, ठीक है, तो ये इनका आसपास का ही था, नागेश्वर बालाकोट से ये लोग शेल मंगाते थे। अब बात करते हैं एक बहुत ही सुंदर से ब्लू कलर के पत्थर की, जिसे कहते हैं लैपिस लेजुली। फोटो देख सकते हो, सर्च भी कर सकते हो कभी। ये देखो कहाँ मिलता था आज के समय के अफगानिस्तान में, जो शोरतुगई साइट है ना इनके, जहाँ पे कैनाल का स्ट्रक्चर भी मिला था, वहाँ से लेपिस लज़ूली आया करता था। अभी आपको आग, आज के समय पे अगर आप सर्च करो तो अफगानिस्तान का लेपिस लज़ूली फेमस है, ठीक है। तो लेपिस लज़ूली अफगानिस्तान से या शोरतुगई से आया करता था। कार्नीलियन, कार्नीलियन ये जो लाल वाला पत्थर होता था ये कहाँ से आता था, ये लोथल से आता था, ठीक है। और साथ ही के साथ अगर हम बात करें स्टीएटाइट, स्टीएटाइट ये क्ले वाला सा पत्थर होता था, सो आप सर्च करना कि क्या होता है स्टीएटाइट, एक तरीके का सॉफ्ट सा पत्थर टाइप का स्टोन होता है, उस पर एनग्रेविंग करके सील भी उसी पे बनती थी। ये मिलता था गुजरात और राजस्थान वाले एरिया से। तो इस तरीके से ये लोग प्रोड्यूस करते थे अलग-अलग मटीरियल्स को। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कॉपर की। कॉपर बहुत ज़्यादा यूज़ करा जाता था यहाँ पे हमारे, ये कौन है हमारा हड़प्पन सिविलाइजेशन में, तो कॉपर को कहा जाता है कि ये राजस्थान के खेतरी रीजन से आता था। कहाँ से आता था? राजस्थान के खेतरी रीजन में। और आपको पता है आज के समय पे भी राजस्थान में कॉपर मिलता है, तो खेतरी रीजन में जो है ये कॉपर लिया जाता था। अब आते हैं हम गोल्ड पे। अलग-अलग आर्टिफैक्ट्स के लिए अलग-अलग मटीरियल देख रहे हैं ना। अब गोल्ड की अगर बात करो तो गेस कर सकते हो गोल्ड कहाँ से आता था? भाई गोल्ड आता था वहीं से, वो जो मूवी बड़ी फेमस हो रही है आजकल के जी एफ, हाँ साउथ इंडिया से आता था बुक में साउथ इंडिया लिख के। अब साउथ इंडिया में सबसे ज़्यादा गोल्ड कहाँ मिलता है पता है ना आपको, कर्नाटका की गोल्ड माइंस में। येस, तो के जी एफ वाली गोल्ड माइन से ही शायद ये लोग जो है वो लेते होंगे अपना गोल्ड। तो साउथ इंडिया बुक में मेंशन था, मुझे तो वही वाली लग रही है, ठीक है। अब यहाँ इंपॉर्टेंट हमारे को बता रखी है वो देखो ये क्या है।
एक चीज़ जो
अब ये ना हमारे जो हड़प्पन सिविलाइजेशन के लोग हैं, ये लोग जो कॉपर यूज़ करते थे, I told you कि ये राजस्थान से लेकर आते थे। अब राजस्थान का एक फेमस कल्चर है जिसका नाम है गणेश्वर जोधपुर कल्चर। ये कल्चर हड़प्पा से थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है, हड़प्पा से डिफरेंट कल्चर है ये। और इनके कल्चर डिफरेंट कैसे हमें पता चला, क्योंकि जब हमने इनके कल्चर को स्टडी करा, कल्चर को स्टडी करा मतलब इनके ऑब्जेक्ट्स को स्टडी करा। I told you archaeologist के लैंग्वेज में कल्चर मतलब वो ऑब्जेक्ट्स जो उस पीरियड में उस जगह पे मिल रहे थे। तो जो ये गणेश्वर जोधपुर कल्चर है, जब हमने इसको स्टडी करा तो यहाँ हमें जो पोइट्री मिली और जो कॉपर के ऑब्जेक्ट्स वगैरह मिले वो हड़प्पा वालों से अलग मिले थे। तो ऐसा हो सकता है कि हड़प्पा वाले लोग इनसे खरीदते हों कॉपर, ठीक है। तो विद this हमने ये पढ़ लिया कहाँ से जो है अलग-अलग मटेरियल्स को, अलग-अलग मेटल्स को हम यूज़ करा करते थे, मंगवाया करते थे। अब आता है हमारा next topic 6.2, contact with the distant land. यहाँ हम जो है ट्रेड के बारे में बात करेंगे कि क्या हड़प्पा के लोग बाहर के देश से भी ट्रेड करते थे। तो सीधा साधा जवाब है हाँ गाइस, किया करते थे, स्पेशली ओमान के साथ और मेसोपोटामिया के साथ भी शायद ट्रेडिंग से उसके भी एविडेंसेस हैं हमारे पास। तो let us study कि कैसे हम लोग बाहर के देशों से ट्रेड करते थे, हम लोग मतलब इंडस वैली के लोग।
तो अब
हम बात करते हैं सी रूट के थ्रू जो ट्रेड होते थे, जो बाहर के देश के साथ ट्रेड होते थे। तो सबसे पहले हमें ओमान के बारे में बता रखा है। ओमान कहाँ पे आप मैप पे देख सकते हो, जो साउथ ईस्ट टिप पे है अरेबियन पेनिनसुला के ओमान। ओमान और हमारे ट्रेड लिंक के बारे में भाई हमें कैसे पता चला, कोई ओमान के बंदे ने आके हमें बताया था कि भाई हमारे से हड़प्पा ट्रेड करता था? नहीं, हम थोड़ी, वो लोग तो जिंदा ही नहीं है, अब हमें कैसे पता चला? तो हमें इसलिए पता चला क्योंकि ओमान में जो कॉपर मिलता है और जो हमारे यहाँ पे कॉपर मिलता था, हड़प्पन सिविलाइजेशन के जो कॉपर मटेरियल हमारे को मिला है, जब हमने उन्हें केमिकली टेस्ट वेस्ट करा लैबोरेटरी में जाके, तो हमें पता चला जो ओमानी कॉपर है और जो हड़प्पन सिविलाइजेशन का कॉपर है उसमें जो निकल के ट्रेसेस हैं वो बिल्कुल कॉमन है। That means हम लोग उनसे खरीदते थे ये कॉपर, ठीक है। अब हमारे को ये चीज़ बिल्कुल जस्टिफाई हम कैसे कर पाए, हमने कैसे अनुमान लगाया कि हाँ हम उनसे कॉपर खरीदते होंगे एंड ऑल that, क्योंकि ओमान में गाइस एक ब्लैक कलर का, अ, क्ले की लेयर वाला एक जार मिला है जो हड़प्पा का था, ठीक है। तो that means हमारे यहाँ से कुछ ब्लैक कलर के जार के अंदर जो क्ले के ब्लैक कलर वाले जार होते थे वहाँ से कुछ हम ओ-, ओमान जाता होगा, हम भेजते होंगे ओमान, और ओमान बदले में हमारे को कॉपर देता होगा। वो क्ले जार्स के अंदर हम क्या डाल के भेजते थे वो हमें नहीं पता है, बट हाँ ट्रेड लिंक्स थे बिटवीन ओमान एंड हड़प्पा। हम लोग क्ले जार भेजते थे और वहाँ पे वो लोग हमारे को कॉपर भेज रहे थे, और ये हमें नहीं पता कि उसके अंदर क्या हुआ करता था, ठीक है। अब हम नेक्स्ट आते हैं, अब हम आते हैं मेसोपोटामिया के साथ जो हमारे लिंक्स थे। मेसोपोटामिया की एक टैबलेट मिली है, याद है ना मेसोपोटामिया इलेवेंथ क्लास चैप्टर में पढ़ते हैं, इनके टैबलेट होते थे, वो वाले नहीं हमारे सैमसंग वाले और ये जो आजकल आईफोन जैसे टैबलेट होते हैं, आईपैड वाले वो नहीं बात कर रही हूँ, इनके पत्थर वाले बने हुए टैबलेट होते थे। तो इनका एक टैबलेट पे हमारे को पता चला जब हमने उसे स्टडी करा, इनके टैबलेट में जो लिखा है हमें इसलिए पता है क्योंकि इनकी भाषा डिसाइफर हो चुकी है, हड़प्पन सिविलाइजेशन की नहीं हुई है। इनके टैबलेट पे ओमान को जो है गाइस मगन लिखा हुआ था एक जगह पे, और बहरीन को दिलमन लिखा हुआ था, और साथ ही के साथ में इन्होंने अपने टैबलेट पे एक जगह को लिखा हुआ था मेलुहा, और उस जगह से ये लोग क्या मंगाया करते थे, लेपिस लजूली और कार्नीलियन जैसे पत्थर मंगाया करते थे। एंड अभी अभी मैंने आपको बताया कि लेपिस लजूली, कार्नीलियन ये सब कुछ हड़प्पन वैली सिविलाइजेशन का पार्ट था। शोर तो कहीं में मिल रहा था ना अफगानिस्तान में लेपिस लजूली, यानी कि लेपिस लजूली तो हड़प्पा वालों का था। तो ये हड़प्पा वाले हम लोग जो थे ये मेसोपोटामिया को ये सब स्टोन्स वगैरह ट्रेड किया करते थे। तो that means Mesopotamia के लोगों से भी हमारे ट्रेड लिंक्स थे और मेसोपोटामिया के लोग हमें मेलुहा बोलते थे। अब आपकी एनसीईआरटी बुक के अंदर एक बड़ी अलग सी लाइन लिख रखी है, मे बी the हाजा बर्ड करके कुछ लाइन लिख रखी है, लैंड ऑफ सी फेयरर्स, आप यहाँ देख सकते हो। ये एक मेसोपोटामिया कोटेशन है, इसमें लिखा हुआ है कि जो हाजा बर्ड है, जो पीकॉक है, वो हमारे रॉयल पैलेस में आती रहे और सी फेयरर्स के लैंड तक हमारा लिंक्स बने रहे, ऐसा कुछ लिखा हुआ है। सी फेयरर कौन कहे जा रहे हैं? ऑब्वियसली सी फेयरर यहाँ पे गाइस मेलुहा के लोग यानी कि हड़प्पा के लोगों को बोल रहे हैं, मेसोपोटामिया के लोग, क्योंकि आपको पता है अगर मेसोपोटामिया से हमारे को तक अगर हड़प्पा से, अभी इंडिया से अगर आपको मेसोपोटामिया वाले एरिया तक अगर कोई सामान पहुंचाना हो तो ऑब्वियसली वो सी रूट के थ्रू होगा। और जो हड़प्पा है वहाँ की हमें कुछ ऐसी सील्स भी मिली है जिनके ऊपर बोट्स बनी हुई है, तो हमें हड़प्पा के लोगों को सी रूट के बारे में भी बहुत जानकारी थी। तो that means यहाँ से हमें श्योरिटी मिलती है कि वो लोग हमें सी फेयरर्स कह रहे थे, मेसोपोटामिया के लोग हमें सी फेयरर्स कहते क्योंकि हम सी रूट्स के थ्रू उनके यहाँ तक सामान पहुँचाया करते थे, गुड्स पहुँचाया करते थे, जैसे कि लेपिस लजुली वगैरह। तो we had trade links with Mesopotamia also. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे को कितनी नॉलेज मिली जब हमने मेसोपोटामिया की ये वाली जो है वो टैबलेट देखी थी। ओके गाइस, तो अब कंटिन्यू करते हैं अपना topic number seven, that is seals and sealing. अब सबसे पहले यहाँ पढ़ने वाले हैं सील के बारे में। वही सील जो ये आर्टिफैक्ट निकला था और फिर पूरी की पूरी एग्जैक्यूएशन इसकी वजह से स्टार्ट होने लग गई थी। ये जो सील थी हड़प्पा में ये बहुत ज़्यादा यूज़ होती थी एंड सील्स को यूज़ करने का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या थी, आज के समय पे सील कब यूज़ होती है आपने देखा होगा जब आप पार्सल मंगाते हो ऑनलाइन ही अगर कुछ मंगा रहे होते हो तो उस पर सील लगी होती है, कोई नया चीज़ फ़ोन भी खरीदते हो तो आप सील चेक करते हो भैया सील पैक्ड है ना। तो सील का क्या काम होता है कि सील हमें ये इंश्योर कराती है कि हमारी जो चीज़ है वो बिल्कुल न्यू है और किसी ने टैम्पर नहीं करे, कोई छेड़खानी नहीं हुई है। वैसा ही होता था यहाँ हड़प्पा में भी, जैसे सील्स को ना क्ले होता था और क्ले के ऊपर वो स्टैम्प से सील कर दिया जाता था किसी भी प्रोडक्ट को। जैसे आ, अगर जो है ओमान तक कोई सामान भिजवाना हो, अगर मेसोपोटामिया कुछ भिजवाना हो, अगर एक शहर से अपने दूसरे शहर में लोथल से अगर नागेश्वर तक हमें कुछ पहुँचाना है तो अगर कोई वो बा, बास्केट में है या किसी बैग के अंदर है, कपड़े के बैग के अंदर कोई चीज़ उन्होंने रखी है और वो भिजवा रहे हैं तो वो उसके ऊपर सील लगा दिया करते थे। सील होने का मतलब ये होता था कि अगर सील ठीक है तो उसको छेड़खानी नहीं करेगी, अगर सील टूटी होती थी तो मतलब उसको किसी ने डेफिनेटली टेम्पर करा है। जितनी भी सील्स हुआ करती थी गाइस, उनके ऊपर जो जो भेज रहा होता था उसकी आइडेंटिटी लिखी होती थी और कुछ एनिमल मोटिव्स भी बने होते थे। शायद एनिमल्स इसलिए बना दिए जाते हैं कि जो लोग इलिटरेट हैं उन्हें भी समझ में आ जाए कि उसके ऊपर क्या लिखा गया है। तो सील का मेनली यही काम हुआ करता था आइडेंटिटी के लिए। और ये पता लगा, जैसे किसी ने भेजा, आपको क्या पता किसने सामान भेजा आपके लिए, तो सबकी शायद अलग अलग सील्स होती होंगी, कुछ एक आइडेंटिटी होती होगी सील से, और साथ ही के साथ सील ये भी पता लगा देती थी कि वो बैग के साथ छेड़खानी नहीं हुई है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे 7.2 एंड एनगिमेटिक स्क्रिप्ट। वैसे मेरे के हिसाब से तो इसको अब मिस्ट्री स्क्रिप्ट कह देना चाहिए क्योंकि ये रहस्यमय स्क्रिप्ट के बारे में हमें नहीं पता है। ये फोटो में देख सकते हो, ये जो भी आपको सिंबल्स दिख रहे हैं ये हड़प्पन स्क्रिप्ट का ही एक सिंबल्स है और हमें इनके बारे में कोई जानकारी नहीं है। जहाँ तक हमें पता है, हमें ये पता है कि जितने भी हड़प्पन स्क्रिप्ट्स होती हैं गाइस, वो कैसे लिखी जाती हैं, लेफ्ट लिखी जाती है। वन मार्कर क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हड़प्पन राइटिंग कैसी होती है गाइस, राइट टू लेफ्ट होती है। हमें कैसे पता राइट टू लेफ्ट होती है, क्योंकि जितनी भी स्क्रिप्ट वगैरह हमने देखी है उससे हमें पता चला है कि राइट साइड में जगह छोड़ी गई है और लेफ्ट साइड में आते आते क्रैम्पिंग करी गई है। जैसे हमारे साथ होता है, जैसे ही हम कॉपी में लिखना शुरू करते हैं तो शुरू शुरू में जगह छोड़ छोड़ के लिखते हैं, वापसी पे जगह नहीं बिछती है तो घिचड़ पिचड़ करके लिख देते हैं, ऐसे ऐसे करके लिख देते हैं ना जगह बचाने के लिए। हाँ, वैसा ही कुछ इनकी स्क्रिप्ट में भी देखा गया है, राइट साइड पे जगह छोड़ी गई है, लेफ्ट पे नहीं छोड़ी गई है। That means इनका राइट टू लेफ्ट तक ये लोग लिखा करते थे। स्क्रिप्ट्स की अगर बात करें, इसकी जो लिपि है वो अनडिसाइफर्ड है, हमें नहीं पता कि इनकी भाषा में क्या लिखा गया है। बट जहाँ तक हमें अंदाजा है कि इन लोगों का गाइस अल्फ़ाबेटिकल सिस्टम नहीं चलता था कि ए बी सी डी ऐसे कुछ क ख ग अल्फ़ाबेट्स है। हमें लगता है कि इन लोगों के ना साइन सिस्टम चलता था कि हर एक वर्ड के लिए, हर एक चीज़ के लिए अलग अलग साइंस यूज़ करे जाते थे। एंड आर्कोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंग इनके पास 375 से 400 तक शायद साइंस थे। तो हमें अभी तक ऐसा लगता है कि अल्फ़ाबेट्स नहीं यूज़ होते थे, साइंस यूज़ होते थे और ये राइट टू लेफ्ट लिखा करते थे। अब जो ये आ, सबसे लॉन्गेस्ट स्टेप आज तक हमें मिली है, सबसे लॉन्गेस्ट इंस्क्रिप्शन, सबसे लॉन्गेस्ट कुछ लिखा हुआ अगर हमें हड़प्पा का मिला है तो वो कौन सा है, 26 साइन का है। 26 साइन में वो एंड हो रहा है। तो that means हमारे को इतनी ही नॉलेज है अभी इनकी स्क्रिप्ट के बारे में। अब एक और चीज़ हमें पता चली कि भैया हड़प्पा में लिटरेसी यानी कि पढ़ना लिखना, लिटरेसी मतलब जिन लोगों को पढ़ना लिखना आता है वो काफ़ी वाइड स्प्रेड थी। अब हमें ऐसा क्यों लगता है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों पर गाइस चीज़ें लिखी गई हैं, जैसे कि जितने भी कॉपर के टूल थे उस पर लिखावट हो रखी थी, जो जार होते थे ना कॉपर के बर्तन और जार हो गए उनकी रिम्स पे, उनका जो रिम होता है उसके ऊपर लिखा गया था, टेराकोटा टैबलेट के ऊपर, काफ़ी चीज़ों के ऊपर ना लिखा गया था, इवन ज्वेलरी के ऊपर नाम लिखे गए थे, बोन्स के ऊपर लिखे गए थे, एंशिएंट साइन बोर्ड्स भी हमें मिले। साइन बोर्ड आपने देखा ना रास्ता बताने के जो होते हैं डायरेक्शन वाले, उन पे हमें लिखावट मिली है। इनफैक्ट कुछ पेरिशेबल मटीरियल पे भी कुछ ना कुछ लिखा हुआ हमारे को मिला है। तो that means in लोगों के यहाँ क्या लिटरेसी जो है वो वाइड स्प्रेड थी। अब इसके आगे क्वेश्चन मार्क लगाया है। अब आप सोचो भैया लिटरेसी वाइड स्प्रेड होगी तभी तो बर्तनों के ऊपर लिख रहे हैं, जिसको पढ़ना लिखना नहीं आता तो बर्तन पे कैसे लिखवाएगा। तो ऐसा आर्कियोलॉजिस्ट का मानना है कि हाँ लिटरेसी वाइड स्प्रेड थी और कुछ का होगा कि नहीं भी है, मुझे तो लगता है हाँ होगी वाइड स्प्रेड लिटरेसी, बस मुझे लग रहा है इसलिए। तो चलो हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे। अब आना है हमने, नेक्स्ट टॉपिक आएगा हमारा वेट्स, ठीक है।
वेट वेट की अगर हम बात करें, अब ये लोग इतना ट्रेड करते थे, इतने मेटल सेटल्स बनाते थे, इतने बीड्स मेकिंग करते थे, अलग अलग चीज़ों को प्रोड्यूस करते थे, तो उन्हें वेट तराजू नापने के लिए किसी न किसी चीज़ की ज़रूरत थी। तो इनका वेट सिस्टम काफ़ी अच्छा खासा था। ये एक चर्ट नाम के आप यहाँ फोटो देख सकते हो, एक चर्ट नाम के स्टोन से ये क्यूबिकल वेट्स बनाते थे। जैसे आजकल हमारे वेट्स वो ऑक्टागोनल शेप के होते हैं ना, इनके वेट क्यूबिकल होते थे और बहुत सारे डिनोमिनेशंस के इनके वेट्स होते थे। लोअर डिनोमिनेशंस की अगर हम बात करें तो एक, दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस के इनके होते थे ये। और अगर हम लार्ज डिनोमिनेशंस के वेट की बात करें तो वो ट्वेल्व पॉइंट एट हंड्रेड तक चले जाते थे, इतने ज़्यादा डिनोमिनेशन के इनके वेट्स होते थे। अब हमें जो जहाँ तक जानकारी मिली है कि जो ये इनके जो छोटे वाले जो होते थे ना, वेट्स होते थे, जो ये हो गया एक का, दो का, चार का, अब हमें नहीं पता कौन सी यूनिट ये लोग यूज़ करते होंगे, एक दो चार वाले, इनको ज़्यादातर ज्वेलरी के लिए यूज़ करा जाता था। आप कभी सुनार की दुकान पे गए हो या किसी जगह जहाँ गोल्ड वोल्ड की ज्वेलरी को आपने नापने वाला उनका देखा है, तराजू वेट छोटे छोटे से इतने इतने से होते हैं उनके। तो वैसे ही शायद जो ये लोअर डिनोमिनेशंस के ये ज्वेलरी और ऑर्नामेंट्स को नापने के लिए होते होंगे, और बड़े डिनोमिनेशंस वाले तो बहुत सारे थे। अब हमारे को कहीं जगहों पे छोटे-छोटे मेटल के पैंस, वो जो तराजू होता है वो भी मिले हैं, और ये हमें बताता है कि इन लोगों के यहाँ एक अच्छा खासा वेट सिस्टम था जो इसको ये फॉलो किया करते थे। नेक्स्ट टॉपिक पे अब हम आ गए हैं गाइज अपने, that is ancient authority. So now let's study the topic number eight, that is ancient authorities. अब यहाँ पे हमें ये जानना है और आर्कियोलॉजिस्ट को भी ये जानना था कि भैया हड़प्पा में अथॉरिटी किसके पास रहती थी, कौन हड़प्पा का रूलर हुआ करता था। देखो हड़प्पा में क्या होता था, बहुत ज़्यादा लेवल पे गाइज यूनिफॉर्मिटी देखी गई। यूनिफॉर्मिटी जैसे कि जो ब्रिक्स भी यूज़ होती थी वो हर जगह पे सेम टाइप के ब्रिक यूज़ होती थी। यहाँ हमें बता रखा है कि ब्रिक्स अगर आप मानो तो जम्मू से लेकर गुजरात तक के एरिया में सेम टाइप के ब्रिक्स यूज़ होती थी। अगर हम बात करें प्लान डेवलपमेंट की होती थी, वहाँ पे हर एक जो शहर है वो उसी वाले प्लान पे बन रखा होता था, वही नालियाँ ढकी हुई होंगी, नाली घर के पीछे ज़रूर निकल रही होगी, जिस सिटाडेल होगा, लोअर टाउन होगा, तो एक बहुत प्लान स्ट्रक्चर पूरे के पूरे इन सभी के सभी साइड्स के अंदर चल रहा था। इवन लेबर का मूवमेंट भी हो रहा था, जब इतने बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं तो बहुत लेबर की ज़रूरत होती थी। अब हर शहर से दूसरे शहर में ये लेबर मूव करती रहती होगी। तो इतनी सारी जब डिसीजन मेकिंग हो रही थी तो वो डिसीजन मेकिंग कौन कर रहा था, राजा था, डेमोक्रेसी थी, डिक्टेटर था, मोनार्की थी, बहुत सारे लोग थे, ये सब हमें नहीं पता है और हर एक आर्कियोलॉजिस्ट का अलग-अलग अनुमान है। अभी हम भी देखेंगे कि हमें क्या लगता है कि क्या होता होगा हड़प्पन सिविलाइजेशन में, तो ये हम जानेंगे टॉपिक नंबर 8.1 में, पैलेसेस एंड किंग्स। ठीक है, अब देखो सबसे पहली बात ये है कि अभी तक कोई क्लियरिटी नहीं है कि हड़प्पा का सेंटर ऑफ पावर क्या था। हमें नहीं पता वहाँ राजा होते थे, डेमोक्रेसी चल रही थी या एक स्टेट थी, we don't know anything, सब हमारे अजम्पशंस हैं। सबसे पहली चीज़, मोहनजोदारो में एक बहुत बड़ी बिल्डिंग मिली थी, उसको हमने पैलेस मेंशन कर दिया था।
बट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो कोई किंग का पैलेस था। जब उसके अंदर देखा तो हमें कोई ऐसी मटीरियल उसके अंदर नहीं मिला कि जो बहुत महंगा और बहुत हम उसको कह सकते हो वो पैलेस है। बट फिर भी एक जो बिल्डिंग थी मोहनजोदड़ो में, हमने उसे पैलेस लिख दिया है। अब एक और चीज़ है जिसके बारे में हमें पता है, वो है प्रीस्ट किंग का स्टैचू। ये फोटो आप देख सकते हो, ये है प्रीस्ट किंग का स्टैचू। इनसे रिलेटेड कुछ मेसोपोटामियन टेक्स्ट में भी मेंशन करा गया है। ये प्रीस्ट किंग का स्टैचू है, बट यहाँ पे भी हमें क्लैरिटी नहीं है कि ये प्रीस्ट किंग रूलर थे या फिर नहीं थे, ये भी हमारे को कोई क्लैरिटी नहीं है। अब अगर हम नेक्स्ट चीज़ की बात करें तो बहुत सारे आर्कोलॉजिस्ट ये कहते हैं कि भैया जिस टाइप की यूनिफॉर्मिटी हड़प्पा में देखी जाती है पूरे हड़प्पन सिविलाइजेशन में, कि हर जगह ईंटें सेम टाइप की लग रही है, सिटाडेल, लोअर टाउन और जिस तरीके से ये सब बने होते हैं, ऐसा नहीं हो सकता कि ये डिसीजन मेकिंग कोई भी नहीं करो। डेफिनेटली कोई ना कोई अथॉरिटी तो वहाँ पे होगी। तो वो अथॉरिटी के ऊपर पांच व्यू पॉइंट्स है, चार व्यू पॉइंट्स है। आप देखो कुछ लोग हैं जो कहते हैं कि कोई भी रूलर नहीं होगा हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंदर, तो ये बात को काफ़ी लोग अग्री नहीं भी करते। ऐसा हो ही नहीं सकता कि इतना स्ट्रिक्ट आप कह सकते हो डिसिप्लिन चल रहा है, इतनी स्ट्रिक्ट प्लानिंग चल रही है और उसका कोई रूलर ना हो, कोई डिसीजंस मेकिंग के लिए ऑर्डर ना दे रहा हो, ऐसा नहीं हो सकता। कुछ ऐसा सोचते हैं कोई रूलर नहीं था। अब कुछ ऐसा सोचते हैं कि देयर वर सेवरल रूलर्स, यानी कि कालीबंगन का रूलर होगा, लोथल का अलग होगा, बाली, बा, बालाकोट का अलग होगा, नागेश्वर का अलग होगा, हड़प्पा का अलग होगा, मोहनजोदारो का रूलर राजा अलग अलग होगा। और उस चीज़ के ऊपर भी कुछ लोग अग्री इसलिए नहीं करते कि भाई इतनी यूनिफॉर्मिटी कैसे हो सकती है। अब हर राजा चाहेगा मेरी सेल पे मेरी शक्ल बने, मेरे मेरे हिसाब से काम हो, सब एक से ऐसा काम तो कराने को कैसे मान सकते हैं। जैसे इंडिया में बाद में हो ना अलग अलग डायनेस्टी बन गए, अलग अलग रूलर बन गए, तो कुछ लोग सोचते हैं कि हर एक साइड का अलग अलग रूलर होगा। Next there are certain people जो सोचते हैं कि हड़प्पा एक सिंगल स्टेट थी। जैसे आज के समय पे इंडिया क्या है, we are a nation state, हमारी पूरी कंट्री है, सेंट्रल लेवल पे हमारी प्लानिंग होती है भैया, हमारे प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी जी, और हमारे पे अभी अपनी जो है स्टेट गवर्नमेंट्स भी है, बट एक सेंट्रल लेवल पे प्लानिंग होती है पूरे हमारे कंट्री के लिए। वैसे ही सोचा जाता है कि हड़प्पा शायद एक सिंगल स्टेट था और ये सब हड़प्पा के अलग अलग शहर थे, एक रूलर होते होंगे जो पूरा का पूरा डिसीजन लेते होंगे। अब हमें नहीं पता वो रूलर डेमोक्रेसी से चूज होते थे या वो राजा थे, we don't know. तो ये सब कुछ क्वेश्चन मार्क है। बट येस, हड़प्पा में बहुत ह्यूज लेवल पे गाइस डिसीजन मेकिंग तो होती थी, तभी ऐसी यूनिफॉर्मिटी से काम चल रहा था, कोई तो बैठ के डिसीजन लेता होगा, बट यहाँ पे भी क्वेश्चन मार्क है। तभी इस सिविलाइजेशन को काफ़ी रहस्यमयी सिविलाइजेशन भी कहा जाता है, क्योंकि आधी से ज़्यादा चीज़ें हमें नहीं पता है। अब हम आते हैं टॉपिक नंबर नाइन पे, that is end of civilization. और इसके आगे भी आप क्वेश्चन मार्क लगा सकते हो, क्योंकि हमें ये भी नहीं पता है आज तक कि ये सिविलाइजेशन एंड कैसे हुई। मैंने स्टार्टिंग के चैप्टर में ही आपको बता दिया था उन्नीस सौ बीसी ई से ये सिविलाइजेशन एंड होनी शुरू हो जाती है, और हमें पता तो अठारह सौ बीसी के टाइम पीरियड से ही चल चुका है। जो ये चोलिस्तान वाली साइट है, आप मैप में देखना, चोलिस्तान वाली जो साइट है, धीरे धीरे यहाँ से पॉपुलेशन मूव करनी शुरू कर देती है। कहाँ पे?
गुजरात, हरियाणा और यूपी वाली तरफ को। तो पॉपुलेशन का मूवमेंट हो रहा है, डेफिनेटली कोई गड़बड़ हुई होगी तभी पॉपुलेशन एक जगह से दूसरी जगह मूव करके जा रही है, या शायद ये वाली साइट्स आप सोच रहे हो अगर ज़्यादा डेवलप हो गई थी तो ऐसा नहीं है। 1900 BCE में हमने हड़प्पा के कल्चर को डिट्रॉइट होते हुए देखा, जहाँ अभी तक मैं आपको इनकी तारीफ़ें कर रही हूँ, ब्रिक्स यूज़ कर रहे थे, वेट यूज़ कर रहे थे, घर ऐसे और एग्रीकल्चर ऐसा चल रहा था, धीरे धीरे इनकी हर चीज़ डिट्रॉइट होने लगती है ना। अब हमारे को इस वाले टाइम पीरियड में अच्छी पॉटरी देखने को मिल रही थी, ना कोई बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स देखने को मिल रही थी। जो घर थे जैसे दो दो स्टोरीज के बने हुए थे, घर बनाने की टेक्निक्स भी फेल हो रही थी, डिस्टेंट लैंड के साथ ट्रेड होने के भी अब हमारे को जो इनके सबूत थे वो मिलने ख़त्म हो रहे थे। तो डेट मीन्स ये 1900 BCE के बाद से जो इनका मटीरियल कल्चर था, यानी कि जो ये बीड्स बना रहे थे, ब्रिक्स बना रहे थे, जिस तरीके से ये लोग ट्रेड कर रहे थे, वो सब डिट्रॉइट हो रहा था और इनके सिविलाइजेशन का एंड होने वाला था। अब इसके वेरियस रीजंस हैं कि भैया इनकी जो ये सिविलाइजेशन है ये डिट्रॉइट क्यों हो रही थी, ये सब कुछ डिसअपियर क्यों हो रहा था, उसका काफ़ी सारे रीज़न जो है लोग कहते हैं। सबसे पहला रीज़न जो सबसे क्लियर कहा जाता है वो है क्लाइमेट चेंज। शायद क्लाइमेट चेंज हो गया, इस वजह से लोगों ने पहले मूव करा और फिर क्लाइमेट उनके हिसाब से नहीं रहा, अर्थक्वेक आ गया हो सकता है, कोई नेचुरल क्लाइमेट आ गई हो और सब कुछ एंड हो गया हो। नेक्स्ट is deforestation की इतने एक्सटेंसिव लेवल पे जब इन्होंने डिफॉरेस्टेशन करा, सब पेड़ खत्म हो गए, तो अब इनके पास सामान नहीं बचा था, रॉ मटेरियल नहीं बचा था। नेक्स्ट is कि इंडस रिवर से शायद एक्सेसिव फ्लड आ गई और पूरी सिविलाइजेशन एंड हो गई हो। अलग एक और चीज़ है that is drying up of river, river shift हो चुकी हो, इस वजह से एंड हो गया हो। एक और कुछ है जैसे कि ओवर यूज़ ऑफ लैंडस्केप, कि मैच्योर हड़प्पन कल्चर में इन्होंने इतना कुछ रिसोर्सेज को ओवर यूटिलाइज कर लिया, जैसे आज के ज़माने में होता है हम ओवर यूटिलाइजेशन कर रहे हैं तो कल क्या होगा हमें नहीं पता, तो शायद इन्होंने ओवर यूज़ कर लिया, इस वजह से इंटायर सिविलाइजेशन कोलैप्स हो गई। And there are various other notion जिसको कहा जाता है कि इस वजह से हमारी ये जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है वो एंड हुई है। You know history TV का आप एक ना वो देखना, एक एपिसोड बना हुआ, उसमें कहते हैं कि शायद भैया कोई एलियन अटैक हो गया था, कोई मीटियोराइट गिर गया था, इस वजह से ये जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है वो एंड हो गई हो। बट अभी तक हमें नहीं पता है कि ये इतनी बड़ी सभ्यता एकदम से कैसे ख़त्म हो गई। कुछ ये भी कहा जाता है कि शायद कोई इन्वेजन हुआ हो, बाहर से कुछ लोगों ने हमला करा हो और तब यहाँ के लोग मर गए हों और जो है सिविलाइजेशन एंड हो चुकी हो, but we don't know. But हमें ये पता है उन्नीस सौ बीस के बाद से इन लोगों का सील, जो इतनी सुंदर सुंदर सील बनाते थे वो डिसअपियर हो गई, जो स्क्रिप्ट थे, जो बीड्स थे, जो पॉटरी थी, जो वेट सिस्टम था, वो सब अब चेंज हो गया था और वो उस लेवल का नहीं रहा था जो हमारा हड़प्पन मेच्योर में रहता था। इनफैक्ट अगर हम बात करें लेटर हड़प्पन कल्चर की ना, 1900 बीसी वाला वो एक रूरल सेटलमेंट टाइप का था, जैसे गांव वाला एरिया होता ना उस लेवल का था, वो एक प्लान्ड अर्बन सेंटर जैसा बिल्कुल भी नहीं था। तो यहाँ पे गाइस हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है ऑलमोस्ट। अब हम आते हैं टॉपिक नंबर टेन पे। अब यहाँ पे आप हड़प्पा के बारे में सब जान चुके हो, जो जो हमें जानना था अपने चैप्टर के मुताबिक, क्या हड़प्पा था, कैसा था, ट्रेड कैसा होता था, शहर कैसे थे, शहर ख़त्म कैसे हुए।
और राजा थे नहीं थे, काफ़ी कुछ हम जान चुके हैं। अब हम जानेंगे टॉपिक नंबर टेन में डिस्कवरिंग द हड़प्पा, यानी कि हमारे आर्कियोलॉजिस्ट ने हड़प्पा के बारे में कैसे पता लगाया। इसके बारे में स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर मैंने आपको ग्लिम्स दिया था। अब हम अलग अलग आर्कियोलॉजिस्ट का नाम पढ़ेंगे और ये जानेंगे कैसे उन्होंने हड़प्पा की खोज की। ओके गाइस, अब पढ़ते हैं हम अपना टॉपिक नंबर टेन जिसका नाम है डिस्कवरिंग हड़प्पन सिविलाइजेशन। अब यहाँ पे तुम देख रहे होगे कि मैंने अपनी ये अजीब सी राइटिंग में क्या लिख दिया है। तो ये टॉपिक अगर आप बुक में से रीड करोगे तो आप कंफ्यूज हो सकते हो। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और जो सबसे सिंपल सी बात जो है हमें समझनी है वो मैंने यहाँ लिखी है और मैं आपको समझा रही हूँ, ठीक है। इसका नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखो क्या हुआ था, कनिंघम, हमारी जो इंडिया की जो आर्कियोलॉजिकल सोसाइटी थी A S I, A S I की फुल फॉर्म क्या है वो आप मुझे बताओगे कॉमेंट सेक्शन के अंदर। तो जो ए एस आई के पहले डायरेक्टर जनरल थे उनका नाम क्या था, कनिंघम था, ठीक है। इन्होंने मिड नाइनटीन सेंचुरी में इन एरियाज़ के अंदर, इंडस वैली सिविलाइजेशन के एरियाज़ के अंदर एग्जैक्वेशंस की थी और उस समय में गाइस इनको कुछ वहाँ पे समझ में नहीं आया, ठीक है, इन्हें नहीं आया समझ में उस समय पे जब इन्होंने एग्जैक्वेशन की। क्यों नहीं आया था, टॉपिक का नाम ही है कनिंघम्स कंफ्यूजन, क्यों नहीं आया था अब आप समझो क्यों नहीं आया था इन्हें। ये जब भी कोई एग्जैक्वेशन करते थे, जब ये किसी चीज़ों को ढूंढा करते थे, तो ये, ये रेफर करते थे और इनका इंटरेस्ट ज़्यादा होता था रिटर्न मटीरियल में कि कोई इंस्क्रिप्शन मिल जाए। इंस्क्रिप्शन आपको पता है ना, लिखी हुई पुराने ज़माने की चीज़ें, चाहे वो किसी पाम पे लिखी हो, चाहे वो किसी पेपर पे लिखी हो, पत्थर पे लिखी हो, तो ये रिटर्न टेक्स्ट को ज़्यादा रेफर किया करते थे। कौन, ये कनिंघम जी। और कनिंघम जी का मेजर इंटरेस्ट किस में होता था, या तो अर्ली हिस्टोरिक पीरियड में या लेटर हिस्टोरिक पीरियड में इनका मेजर इंटरेस्ट रहता था। और हमारी हिस्ट्री को जानने के लिए और यहाँ से इंडिया के आसपास की हिस्ट्री को जानने के लिए ये किसको रेफर किया करते थे, ये चाइनीज़ पिलग्रिम टेक्स्ट को रेफर करते थे। इन्हें लगता था चाइना इंडिया साथ साथ में है तो कोई ना कोई ट्रेड लिंक तो ज़रूर होगा, तो ये चाइनीज़ टेक्स्ट को पढ़ा करते थे। अब चाइनीज़ का पिलग्रिम टेक्स्ट जो था, जो चाइनीज़ बुद्धिस्ट का जो टेक्स्ट था, उसमें ना हमारे हड़प्पा के बारे में कुछ भी मेंशन नहीं था। क्यों? क्योंकि हमारा हड़प्पा तो और ज़्यादा पुराना था, तो उसमें कुछ भी मेंशन नहीं था हमारे हड़प्पा के बारे में, तो इसलिए कनिंघम जी को कभी समझ में नहीं आया। एक्चुअली में क्या होता था, कई बार ना हमारे हड़प्पा के आर्टिफैक्ट्स निकल के बाहर आते थे, जैसे ब्रिक्स निकली और भी बतेरे आर्टिफैक्ट्स हमारे हड़प्पा के बाहर आते थे, बट जब कनिंघम उनको एक टाइम फ्रेम में नहीं बैठा पाते थे, कनिंघम को समझ में नहीं आता था कौन से टाइम में उनके है, और वो उनको छोड़ दिया करते थे, ठीक है। और ये भी कहा जाता है कि कनिंघम का ज़्यादातर इंटरेस्ट रहता था कोई कल्चरल वैल्यू वाली चीज़ों के अंदर, जैसे कुछ ये डे टू डे आइटम जो हमारे हड़प्पा में से निकलती थी, ये पॉट what, उस पर ज़्यादा फिर ध्यान नहीं जाता था। अब एक बारी क्या होता है, एक इंग्लिश मैन थे, नाम नहीं बताया गया, वो ऐसे ही एक सील कनिंघम को ला के देते हैं जो हड़प्पन सील थी। तो कनिंघम ने उस सील का टाइम पीरियड वो कभी पता नहीं लगा पाए और इसी चीज़ को कनिंघम का कन्फ्यूजन बोल रखा है, क्योंकि वो जो टेक्स्ट रेफर करते वो चाइनीज़ बुद्धिस्ट टेक्स्ट के हिसाब से चल रहे थे और तब हमारा जो है इंडियन के सिविलाइजेशन को जानना चाह रहे थे, तो तब उन्हें नहीं मिल रहा था क्योंकि चाइना के से बहुत पुरानी है हमारी सिविलाइजेशन, उससे बहुत पुरानी थी, तो उनके उस टेक्स्ट में हमारे बारे में मेंशन नहीं था और इस वजह से वो इन चीज़ों को नहीं ढूंढ पाए। तो भाई हमें पता कैसे चला हड़प्पा के बारे में, किसने पता लगाया आखिरकार हड़प्पा के बारे में, ये जानते हैं अब हम अपने टॉपिक नंबर 10.2 में, अ न्यू ओल्ड सिविलाइजेशन। तो I told you, देखो सील्स के मिलने के बाद हमें पूरा यकीन हुआ कि हाँ नीचे कुछ अंदर है।
तो क्या होता है, दयाराम साहनी जी, नाम याद करना डिफिकल्ट नहीं है, मैं भी Simran Sahni हूँ, और दयाराम साहनी जी ने जो है क्या फाइंड करी थी, वो हड़प्पा की जो सील है वो फाइंड करी थी, और उसके बाद हड़प्पा जो है हमने ढूंढ लिया था। अब हड़प्पा को ढूंढने के बाद वहाँ पे और खुदाई होनी शुरू हो जाती है। हड़प्पा के बाद जो एक और हमारे आर्कोलॉजिस्ट थे जिनका नाम क्या था गाइस, राखल दास बनर्जी। राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदारो से सील ढूंढी थी। अब ये जो सील्स मिल रही थी ये बहुत ओल्ड लेयर्स में से मिल रही थी गाइस सॉइल की। अब खुदाई कर रहे हैं तो जितनी नीचे से जो चीज़ निकलेगी मतलब वो उतनी पुरानी है ना, तो बहुत ओल्ड लेयर्स में से सॉइल की ये हमारे आर्टिफैक्ट्स निकल रहे थे, और तब लोगों को यकीन हुआ कि हाँ ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ होने वाली है। तो फिर 1924 में एक ब्रिटिश आर्कोलॉजिस्ट जॉन मार्शल, जो अब हमारे एएसआई बन गए थे, उनको अपॉइंट कर दिया जाता है और वो पूरा एग्जैक्यूएशन खुदाइयाँ करवानी शुरू करवा देते हैं इन सब पार्ट्स में। तब तो पाकिस्तान इंडिया का पार्टीशन नहीं हुआ था, तो बहुत बड़े लंबे चौड़े लेवल पे ना यहाँ पे एग्जैक्यूएशन होनी शुरू हो जाती है। पहले एएसआई के डायरेक्टर जनरल कौन थे, जॉन मार्शल, वो थे कनिंघम। कनिंघम के बाद अब कौन आ गए, जॉन मार्शल। जॉन मार्शल की देखरेख में ये 1924 में हमारे यहाँ एग्जैक्यूएशन हुई और तब पूरा हड़प्पा का जो रास्ता वो खुल जाता है और जॉन मार्शल डिक्लेयर कर देते हैं पूरे वर्ल्ड को हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में कि हाँ भाई हमारी हड़प्पन सिविलाइजेशन इतनी पुरानी है, मैच्योर अर्ली हड़प्पन कल्चर इतने सालों से इंडिया की सिविलाइजेशन है। इस बात को लेकर एस एन रॉय ने एक बुक में भी लिखा था कि जॉन मार्शल इंडिया में जब आए तो उन्होंने इंडिया को 3000 साल पुराना बना दिया। मैंने आपको स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर में कहा था लोगों को ये लगता था कि ये मेसोपोटामिया ग्रीक सिविलाइजेशन सबसे पुरानी है, नहीं, जब हमने ये आर्कोलॉजिकल फाइंडिंग, ये डिस्कवरी हमारी हुई तो हमें पता चला कि भैया हम तो इनसे भी ज़्यादा आप कह सकते हो कि पुराने हम भी हैं, हमारी सिविलाइजेशन भी इतनी इंपॉर्टेंट थी और एडवांस भी थी। अब ये जो जॉन मार्शल जी थे ये काफ़ी प्रोफेशनल टाइप के भी थे, इनको काफ़ी जो है एक्सपीरियंस था ग्रीस में काम करने का एंड ऑल that, तो इन्होंने काफ़ी अच्छा काम करा था। बट देखो ये जॉन मार्शल जी से जब इन्होंने हमारे यहाँ एक्सकेवेशन करी थी एक गलती हो गई थी। वो गलती क्या हुई थी, अब यहाँ स्ट्रैटिग्राफी देखो आप, इसकी डेफिनेशन पढ़ सकते हो, स्ट्रैटिग्राफी। अब जब भी कोई खुदाई करी जाती है ना तो माउंड निकलते हैं और उन माउंट्स के अंदर से मिट्टी के जो ढेर होते हैं उनके अंदर से गाइस जो एग्जैक्यूएशंस करी जाती है, खुदाई करी जाती है चीज़ें, तो उसके लिए एक स्ट्रैटिग्राफी फॉलो करनी पड़ती है कि एक पर्टिकुलर लेयर में से जो चीज़ें निकलेंगी वो एक टाइम पीरियड की है, जो दूसरे लेयर में से निकलेगी वो दूसरे टाइम पीरियड की है, जो तीसरे लेयर में से निकलेगी वो तीसरे टाइम पीरियड की है। अब जो मार्शल, ये जॉन मार्शल थे, इन्होंने एक गलती क्या करी कि जब इन्होंने एग्जैक्यूएशन करी, खुदाई करी, तो उन्होंने इस स्ट्रैटिग्राफी को फॉलो नहीं करा और ये मैकेनिकली डिग करते रहे। अब इनके वो मैकेनिकली डिग करने से ये लगातार लगातार खोद के सामान बाहर निकालते रहे, उन्होंने स्ट्रैटिग्राफी को फॉलो नहीं करा। अब इनके स्ट्रैटिग्राफी फॉलो नहीं करने से क्या हुआ, हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट पास का जो एक इन्फॉर्मेशन थी वो निकल गई, क्योंकि जिस स्ट्रैटिग्राफिक लेयर में से जो चीज़ निकलती है हमें पता चल रहा है ये इस टाइम पीरियड की है, फिर जो अगली स्ट्रैटिग्राफिक लेयर में से चलती है हमें लगता है ये नए टाइम की है। तो उन्होंने जो ये चीज़ को जो इग्नोर करा स्ट्रैटिग्राफी फॉलो करने को, उससे कुछ हिस्सा हमारे पास्ट का दफन हो गया मार्शल की गलती की वजह से। अब मार्शल के बाद कौन आता है हमारे यहाँ पे, new techniques and question 10.3 topic आता है। अब मार्शल के बाद एक और डायरेक्टर जनरल आते हैं एएसआई के, उनका नाम था आर ई एम व्हीलर। ये एक मिलिट्री के थे, तो ये काफ़ी बढ़िया परफेक्शन से काम करते थे। ये आए तो इन्होंने ये स्ट्रैटिग्राफी वाली प्रॉब्लम को नोटिस करा और इन्होंने कहा कि अब हम स्ट्रैटिग्राफी के हिसाब से हड़प्पा की और बाकी जगहों की खुदाई करनी शुरू करेंगे, और ऐसे ही आगे हमारी खुदाई हुई। अब अगर हम आज के समय की बात करें, इस तरीके से गाइस हमें हड़प्पा मिल गया। अगर हम प्रेजेंट डेट की बात करें तो हड़प्पा मोहनजोदारो अब इंडिया में नहीं है, पाकिस्तान में है, तो वहाँ जाके तो देखो हम खुदाई कर नहीं सकते हैं और आगे कुछ इतना जान नहीं सकते हैं। बट जो इंडिया की जो साइट्स है उन पर हम काफ़ी ज़्यादा एग्जैक्यूएशंस करते हैं, प्रोग्राम्स चलते हैं। जैसे कि कच्छ में हमने बहुत सारी साइट्स को डिस्कवर करा है, पंजाब में, हरियाणा में आज के समय पर कुछ समय पहले हमने नई नई साइट्स डिस्कवर करी है, जैसे धोलावीरा, राखी गढ़ी एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब हम अपने एरिया में जो जो हमारी साइट्स हैं उनको हम एग्जैक्यूवेट करके उनको हम पहचान रहे हैं, ठीक है। तो this was all about our Harappan civilization, was all about our Harappan civilization.
तो this
ये तीनों टॉपिक मैंने ऐसे लिख के आपको स्पेशली गाइस इसलिए समझाया क्योंकि जब आप बुक से पढ़ते हो तो ये पैराग्राफ्स इतने बड़े बड़े हो जाते हैं, इतना लेंदी चैप्टर लगने लगता है। है कुछ नहीं, स्टार्टिंग में या कहीं हम कंफ्यूज थे, वो चाइनीज पिलग्रिम टेक्स्ट को यूज़ कर रहे थे, उससे हमारे से मैचिंग नहीं हो पा रही थी। फिर हमें बता रखा है दयाराम साहनी जी और राखलदास बनर्जी के बारे में, जॉन मार्शल के बारे में कि वो कैसे उन्होंने एग्जैक्यूएशन करी और डिस्कवर करी और अनाउंस करी हड़प्पन सिविलाइजेशन और उनकी गलती के बारे में। फिर आर ई एम व्हीलर के बारे में, और फिर वो मिलिट्री जनरल थे, उन्होंने स्ट्रैटिग्राफी को जो है देख रेख करते हुए फिर उन्होंने आगे की एग्जैक्यूएशन चलाई। This was all in these four to five pages. अब हम चलते हैं लास्ट टॉपिक पे। वो क्या होगा हमारा लास्ट टॉपिक, टॉपिक नंबर 11। अब हम जानेंगे कि इतना सब कुछ जो हमने हड़प्पा के बारे में जाना है तो सबको हम एक साथ पीस कैसे करते हैं। इतनी सारी चीज़ें गाइस ज़मीन में से खोद के बाहर निकाली गई है, तो उन सबको इंटरप्रिटेट कैसे करा जाए वो हम टॉपिक नंबर 11 में जानेंगे।
ओके गाइस,
अब स्टार्ट करते हैं topic number 11, problems of piecing past together. इसमें बस हमें यही बताया गया है, देखो हड़प्पा के बारे में हमें जो कुछ भी पता है वो जो चीज़ें वहाँ से मटीरियल वहाँ से निकले उसके द्वारा पता है, हमें उनकी स्क्रिप्ट के बारे में कोई जानकारी नहीं, हमें नहीं पता जो लिखा हुआ है वो क्या है, हमें उनकी कम्युनिकेशन लैंग्वेज भाषा के बारे में जानकारी नहीं है। तो हमारे आर्कियोलॉजिस्ट के लिए इस समय पे काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है ऐसी सभ्यताओं के बारे में पता लगाना जहाँ का सिर्फ ऑब्जेक्ट्स हमारे पास होते हैं, जैसे कि हमारा हड़प्पा है। अब जो मटीरियल रिमेन्स है, जो कुछ भी हमें मिला है आज तक, वो आप सोचो क्या क्या मिला है। क्ले की चीज़ें मिली है, स्टोन की चीज़ें मिली है, जो पेरिशेबल नहीं थी ना, जो मतलब कि इतने सालों के बाद भी जो सही रह बच पाई, वो चीज़ें हमारे को मिली हैं। बट ऑर्गेनिक चीज़ मटीरियल जो होता है, जो डिकम्पोज हो चुका होगा, वो भी तो कितना ही हड़प्पा के लोग यूज़ करते होंगे। जैसे कि हड़प्पा में कपड़े जो लोग पहनते थे क्या पहनते थे, लेदर था, वुड जैसे जो है पेरिशेबल होती है कि साथ ही के साथ अलग अलग टाइप की जो चीज़ें जो पेरिशेबल थी, जो ऑर्गेनिकली डिकम्पोज हो गई हैं, उनके बारे में देखो हमें कोई जानकारी नहीं है। क्यों? क्योंकि वो तो सब समय के साथ साथ मिट्टी में मिल गई ना। बट जो मटीरियल रिमेन्स में हमें क्या मिला, पत्थर की चीज़ें हमें मिली है, क्ले की हमें मिली है, जो डिकम्पोज नहीं हुई थी। तो अभी भी बहुत लिमिटेड चीज़ें हमारे पास हड़प्पा के बारे में जानने के लिए। अब जब हमारे जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, जब उन लोगों को गाइस सब कुछ पीस आउट करना, अब हमें तो बता दिया भैया यहाँ से शेल मिलता था, यहाँ से वो मिलता था, ये चीज़ इस काम में आती थी। अब डायरेक्टली आपको तो चैप्टर फॉर्म में पता चल गया है, बट हमारे आर्कियोलॉजिस्ट क्या क्या टेक्निक्स यूज़ करते थे ये सब पता लगाने के लिए, वो आपको इस टॉपिक में बताया गया है। जैसे ही आर्कियोलॉजिस्ट को गाइज ये सब जो है चीज़ें मिलनी शुरू होती है, मटीरियल रिमेन्स मिलने शुरू होते हैं, तो आर्कियोलॉजिस्ट एक प्रिंसिपल लगाते हैं, उसके बेसिस पे वो इन फाइंड्स को जो है ना क्लासीफाई कर देते हैं। सबसे पहले आर्कियोलॉजिस्ट ये देखते हैं कि जो कुछ भी निकला है उसका मटेरियल क्या है, किस मटेरियल का वो बना हुआ है। सपोज करो कोई चीज़ अगर आर्टिफैक्ट बाहर निकला है तो वो देखते हैं सबसे पहले वो किस मटेरियल का है, क्ले का है, मेटल का है, स्टोन का है, टेराकोटा का है, आइवरी का है, कौन से मटीरियल का वो जो वो जो पर्टिकुलर चीज़ है वो बनी हुई है। ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि कैसे आर्कियोलॉजिस्ट फाइंड्स, फाइंड्स मतलब जो कुछ भी मिट्टी में से निकला है, दफन में से निकाला है हमने, वो कैसे उसको क्लासीफाई कर पाते हैं। तो सबसे पहले वो उसका मटेरियल चेक करते हैं कि वो किस मटेरियल का बना हुआ है। मटेरियल चेक करने के बाद सेकंड चीज़ वो क्या करते हैं, वो उसका फंक्शन जानते हैं कि वो चीज़ पर्टिकुलर जो चीज़ है उसका क्या यूज़ होगा। जैसे कि वो चीज़ जो है कोई टूल है, यानी कि कोई चीज़ बनाने के काम आ रही है, जैसे ड्रिल्स मिली ऑब्जेक्ट्स बनाने के लिए, मालाएँ बनाने के लिए, या फिर कोई वो ऑर्नामेंट है, यानी कि कोई ज्वेलरी वाली आइटम है, ये वो पता लगाते हैं, या फिर वो कोई ऐसी चीज़ है जो रिचुअल्स में यूज़ होती होगी। इस तरीके से सबसे पहले वो देखते हैं किस चीज़ की बनी है, फिर देखते हैं उसका क्या काम है, देखते हैं कोई डेली डे टू डे चीज़ तो नहीं है एंड ऑल that. जैसे कि सिलबट्टे मिले गाइस, सिलबट्टे अब आज के हमारे समय भी सिलबट्टे होते हैं, उस समय का सिलबट्टा मिला, हमें पता चल गया अच्छा ये घर में यूज़ होता होगा। वहाँ पे ब्लेड मिली स्टोन की तो हमें समझ गया इसका ब्लेड का किसी चीज़ को काटने के लिए यूज़ होगा। पॉट्स मिले, बर्तन मिले, भाई हम भी खाना खाते हैं, ये लोग भी बर्तन में खाना खाते होंगे। इस तरीके से आर्कोलॉजिस्ट जो है चीज़ों को ढूंढते हैं और आइडेंटिफाई करते हैं। पहले मटीरियल जानते हैं, उसके बाद उनका फंक्शन जानते हैं। इवन आर्कोलॉजिस्ट ये भी पहचानने की कोशिश करते हैं कि वो चीज़ कहाँ से मिली है, ठीक है। जैसे कि नालियों में से जो चीज़ मिली उन्होंने उसके बारे में पता लगाया। जो चीज़ें ब्रिक क्लिन्स में से मिली, ब्रिक क्लिन क्या होती है, जो ईंट के भट्टे होते हैं उनके आसपास में से जो चीज़ें मिली उन्होंने वहाँ से पता लगाया वहाँ पे क्या चलता होगा। जो ग्रेव्स के अंदर से जो बरियल पिट्स थे उनमें से देखो उन्होंने क्या पता चलाया, सोशल इकोनॉमिक डिफरेंसेस थे या नहीं थे। तो ये टेक्निक्स होती है एक आर्कोलॉजिस्ट की जानने के लिए कि कैसा पिछले ज़माने में, पहले ज़मानों में पास्ट रहता होगा। तो तीन टेक्निक्स क्या होती है, सबसे पहले वो मटीरियल देखते हैं कि क्या मटीरियल यूज़ हुआ है, जो प्लास्टिक थोड़ी होगा ज़माने में, मेटल है, क्ले है, टेराकोटा है, क्या है। उसके बाद देखते हैं उसका फंक्शन क्या होगा और ये भी देखते हैं वो कौन सी प्लेस से ली गई है, किसी के घर में से मिला है, कुछ पैलेस में से मिला है, नाली में से मिला है, या कोई ग्रेट बाथ में से कोई चीज़ मिली थी, या फिर वेयर हाउस में से मिली है। वो इस चीज़ों से भी जानकारी लगाते हैं कि पहले ज़माने में चीज़ें कैसी चलती होंगी।
अगली चीज़ ठीक है।
क्या होती है हमें क्लासीफाई फाइंड्स करने के लिए, उसमें आ जाता है गाइस स्कल्पचर्स आ जाते हैं। जैसे हमारे पास कुछ ट्रेसेस हैं कि जो कॉटन है वो हमारे वहाँ पे बनती थी, कहाँ पे, हड़प्पन सिविलाइजेशन के, क्योंकि हमें टेराकोटा मॉडल भी मिला एक स्पिंडल का, बट हमें श्योरिटी नहीं है कि वहाँ कॉटन मिलती थी या नहीं थी, क्योंकि हमें कॉटन का रिमेन नहीं मिला है डेफिनेटली। अब कॉटन हमें वहाँ यूज़ करी जाती होगी वो इसलिए भी पता है क्योंकि कुछ स्कल्पचर्स हमने ऐसे देखे हैं जिनमें कॉटन के कपड़ा से ना इस तरीके से जो मूर्ति है उसी के ऊपर ऐसा कपड़े से शो कर रखा है और वो लग रहा है कि हाँ कॉटन है, तो हमें लगता है कि कॉटन वहाँ बनती थी, बट कोई श्योरिटी प्रूफ नहीं है। तो फोर्थ हमारे पास फीचर क्या होता है जानने का पास्ट के बारे में, वो होता है स्कल्पचर्स के थ्रू हम अपने पास्ट के बारे में जान पाते हैं। आर्कियोलॉजिस्ट लोग पास्ट के बारे में जो है स्कल्पचर्स के थ्रू भी जान पाते हैं।
हड़प्पन
तो ये तरीके होते हैं आर्कियोलॉजिस्ट के पास पास्ट को जानने के। अब हम आते हैं अपने लास्ट टॉपिक पे, जिसमें हम हड़प्पा के रिलीजन के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो अगेन गाइस हमारे पास कोई पर्टिकुलर प्रूफ नहीं है, कोई हमारे पे डायरेक्ट नॉलेज नहीं है हमारे हड़प्पा में क्या रिलीजन फॉलो होता था उससे लेकर, बट काफ़ी सारे ऐसे स्कल्पचर्स हमें मिले हैं, ऐसे और जो है हमें आप कह सकते हो एक तरीके से मूर्तियाँ मिली हैं जिनको हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि हाँ ये डे टू डे यूज़ की हैं, नहीं, वो कुछ रिचुअल रिलेटेड हमारे को लग रही हैं। जैसे कि एक फिगर हमारे को मिला है, मदर गॉडेस का फिगर उसे बोला जाता है। एक फिगर आप यहाँ देख सकते हो, टेराकोटा मॉडल है, सर पे ऐसा बड़ा सा हेडबैंड है, ऐसा कहा जाता है कि शायद ये मदर गॉडेस थी और इनकी पूजा करी जाती होगी। और नेक्स्ट चीज़ हमें क्या मिली है वो है प्रीस्ट किंग का स्टैचू जो है, एक मैन का स्टैचू है, एक हाथ उनका जो है नीज पर है, ऐसा हमारे को एक पूरा रेयर स्टोन पे जो है एक स्टैचू मिला है, उससे हमें लगता है कि शायद ये प्रीस्ट किंग होगा आके। उसके अलावा अगर इस रिचुअल सिग्निफिकेंस की चीज़ें मिली ग्रेट बाथ से, इवन फायर ऑल्टर आप कह सकते हो मिले हमारे को कालीबंगन और लोथल से, इससे हम पता लगाने की कोशिश करते हैं कि रिलीजन क्या फॉलो हुआ करता था।
कुंड तरीके से हवन
और हमारे पास जो सील्स हैं, जितनी सील होती थी उन पर कई सीलों पर रिचुअल सीन दिखाए जाते थे। जैसे कि कुछ सील्स थी गाइस, उनके ऊपर बुल बनी हुई थी, तो हमें पता चला ये इनको बुल से ये खेती वेती कर लेते होंगे। कुछ सील थी उन पर बोट बनी थी, हमें पता चला ये ट्रेड करते होंगे बोट के थ्रू। तो वैसे ही कुछ सील्स थे उन पर रिचुअल सीन्स बने हुए थे। अब प्लांट मोटिव्स भी बने होते थे, एनिमल्स बने होते थे, इवन एक वन हॉर्न वाला एनिमल, यूनिकॉर्न टाइप का एनिमल भी बना होता था। तो सोचो आप कैसी कैसी मिस्ट्रीज इस हड़प्पन सिविलाइजेशन में दफन हो सकती है। Maybe they were familiar with unicorn, maybe ये लोग प्लांट के इतना ज़्यादा मोटिव्स लगे हुए थे, मे बी ये लोग नेचर को वर्शिप करते होंगे। और एक जो मेजर चीज़ है जिसके ऊपर सोचा जाता था वो क्या था कि देखो एक ना सील थी, उसके ऊपर एक यहाँ फोटो में देख सकते हो यौगिक पोस्चर में ये फिगर है, आसपास में एनिमल्स भी है और प्लांट मोटिव्स भी है।
जिस पे आप जिस
इस सील को प्रोटो शिवा कहा दिया जाता है, ये प्रोटो शिवा की सील है और माना जाता है शायद हड़प्पन सिविलाइजेशन के लोग इनकी पूजा करते होंगे। तो प्रोटो शिवा, तो इसको पहचानने के लिए गाइस हमारे ऋग्वेदा टेक्स्ट को रेफर करा गया था, कंपैरिजन करा गया तो कोई मैचिंग फाउंड्स नहीं मिली थी।
ऋग्वेदा से ऋग्वेदा।
तो उसके बाद जो है आर्कियोलॉजिस्ट ने क्या कहा कि ये किसी शेमन है, ये कोई शेमन है। शेमन मतलब एक ऐसे मैन या वुमेन जिनके पास मैजिकल हीलिंग पावर्स होती हैं और शायद उन्हीं को ये जो लोग थे ये हड़प्पन सिविलाइजेशन की पूजा करते थे, ठीक है। तो यही कुछ नॉलेज हमारे पास है हमारे हड़प्पन वैली सिविलाइजेशन के रिलीजन के बारे में। एंड विद दिस आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है और अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जहां हम नेक्स्ट चैप्टर को कवर करेंगे। अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है नोट्स का, डायरेक्ट आप जाके एक्सेस कर सकते हो, प्लेलिस्ट गिवन है बाकी चैप्टर्स की। और मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and best of luck.